हाँ जी, good evening sir. Business valuation, business valuation नहीं है आज। अ, सर थंबनेल से तो वैसे हमको पता लग ही गया है। यस, बहुत सारा एक्चुअली बिजनेस वैल्यूएशन में टाइम भी इसलिए लगा, वो रिकॉर्ड इसके बाद होगा, पर ये वाला वीडियो रिकॉर्ड हो चुका है, पर ये वाला वीडियो आना ज़रूरी था जिसका नाम है एडवांस्ड कैपिटल बजटिंग। क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे, उनका ये कहना कि सर चलो ठीक है यार, कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मर्जर वगैरह का आपका पुराना वीडियो है, जस्ट छः महीने पहले का revision video, please advanced capital budgeting का रिवीजन डाल दीजिए। बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी, इसलिए पहला जो रिवीजन अभी जो चल रहा है वो advance capital budgeting. Uh, sir questions, questions एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं रहेगा रिवीजन में जिसमें मैं आपको मॉड्यूल का क्वेश्चन छुड़वाऊंगा। मतलब जो आपके स्टडी मैट का क्वेश्चन है वो सारे क्वेश्चंस इस रिवीजन वीडियो में कवर होंगे। दूसरी बात, इसको मैं उतना फास्ट नहीं करवाऊंगा। क्यों सर? क्योंकि यार वैसे ही नया चैप्टर है और पता नहीं मेरा दिल करता है कि यहां से क्वेश्चन आएंगे हंड्रेड परसेंट। तो टोटल कितना टाइम लगेगा? टोटल चार, साढ़े तीन, चार घंटे रिवीजन में लगेगा। तो प्लीज़ देख लीजिए, अगर जिन्होंने एडवांस्ड कैपिटल बजटिंग नहीं भी कर रखा है तो भी मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि यहाँ से समझ में आ जाए उन लोगों को, ठीक है। ओके, तो सर चार घंटे का टारगेट है और हाँ चार से ज़्यादा नहीं जाने दूंगा, पक्का नहीं जाने दूंगा, लेकिन उतना फास्ट भी नहीं करवाऊंगा जैसे बाकी चैप्टर्स करवाए, क्योंकि यार वो तो बहुत सारे रिवीजन है, एडवांस कैपिटल बजटिंग का रिवीजन जरूरी था। ओके, तो सर एडवांस कैपिटल बजटिंग में हम क्या पढ़ेंगे? अगर देखा जाए तो यार मैंने क्या करवाया था आपको, मैंने करवाया था बेसिक्स। बेसिक्स क्यों करवाया था सर? बेसिक्स, बेसिक्स में आपको याद दिलाया था कि यार पे बैक पीरियड होता है, डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड होता है, एनपीवी कैसे निकाला जाता है, एआरआर क्या होता है, टर्मिनल वैल्यू क्या होता है, इक्विवेलेंट एनुअल एनपीवी क्या होता है, ये सब जो मैं रिवीजन में नहीं करवाऊंगा क्योंकि ये हमारे सिलेबस का हिस्सा नहीं है। यहां जो करवाया था वो तो मैंने सीए इंटर का करवाया था और सीए इंटर की अब हमको जरूरत नहीं, स्पेशली रिवीजन में तो जरूरत नहीं, इसलिए टाइम भी लग गया था। तो सर हम स्टार्ट कहां से करेंगे? Inflation in capital budgeting, risk analysis in capital budgeting, replacement decision और एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू, ये चार चीज करवाना। सर आज का टारगेट क्या होगा? आज का टारगेट होगा ये दो topic, risk analysis and capital budgeting. ऐसा नहीं है कि रिस्क एनालिसिस छोटा सा है, बहुत बड़ा है, इसमें बहुत कुछ है। इसमें आरएडीआर है, इसमें सर्टेनिटी इक्विवेलेंट है, इसमें सेंसिटिविटी एनालिसिस, इसमें सिनारियो एनालिसिस, इसमें डिसीजन ट्री है। ओके, और रिप्लेसमेंट डिसीजन और एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू, इसका रिप्लेसमेंट तो वही सीए इंटर वाला है, तो इसमें भी ज्यादा समय नहीं लगना। It means ये बड़े मुश्किल से एक डेढ़ घंटे में खत्म हो जाएगा। आज का टारगेट है ये दो टॉपिक कवर करना, inflation in capital budgeting.
और risk analysis in capital budgeting. हालांकि सर ये भी तो सीए इंटर में था, था यहाँ एडवांस लेवल है थोड़ा सा, ठीक है, स्पेशली सेंसिटिविटी एनालिसिस, उसमें टाइम लगेगा, टाइम लगा देना भाइयों। ओके, और मैंने पहले भी कहा रखा AFM मॉड्यूल आपका पूरा कवरेज है इस रिवीजन में, ठीक है सर। हम स्टार्ट करें? Yes, this is part number 1। और सर कल आ जाएगा ना पार्ट नंबर 2, प्लीज सर? हाँ भाई कल आ जाएगा। और सर कल, कल अगर मैं कहता हूँ कोई टेस्ट देना चाहता है, सॉरी वो तो मेरे ग्रुप में डल जाता है बच्चों के लिए, कल ज-, जो टॉपिक डल गए थे सिक्योरिटी वैल्यूएशन और सिक्योरिटी एनालिसिस का टेस्ट है कल, मैं आपको कल जब रिवीजन वीडियो डलेगा ना एडवांस तब डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा वो क्वेश्चन पेपर। और संडे को कैपिटल बजटिंग का टेस्ट होगा, हाँ, और एक चैप्टर रिवीजन हो जाएगा, उसका भी टेस्ट हो जाएगा, एक दो चैप्टर। और sir revision complete, next week complete मतलब कंप्लीट, पहले ही बोल दिया था कि नेक्स्ट वीक तक मैं सारे वीडियो डाल दूंगा, चाहे 4 दिन में एक वीडियो आए चाहे एक दिन में दो दो आ जाए, आपका सेंस नहीं है, नेक्स्ट वीक तक मुझे डालना। ओके, तो ये सर ये सब टाइम पास आप नहीं करवाओगे, पक्का मैं नहीं करवाऊंगा, काम का है भी नहीं है, मैं सीधा जाऊंगा इन्फ्लेशन इन कैपिटल बजटिंग, और इस उम्मीद से कि आपको, अ, सीए इंटर का थोड़ा बहुत कैपिटल बजटिंग आता होगा। This is inflation in capital budgeting जो हमारे सबसे काम का है। सर क्या है इन्फ्लेशन, सुनना ध्यान से, ये स्टेप्स जो लिखवा रखा था ये काम के नहीं, अब यहां ठीक से समझना कि मैं क्या बोलना चाहता हूं। सर मान लो किसी प्रोडक्ट का सेलिंग प्राइस है 50 रुपए, ठीक है सर 50 रुपए, ओके, और कितना यूनिट्स बेचने का सोच रहा है आज, आज, आज इस कैलकुलेटर का सेलिंग प्राइस कितना है 50, और कितना कितना यूनिट्स बेचने का सोच रहा है 1000, 1000, 1000। तो बता सकते हो कि कैश फ्लो कितना आएगा सर, पैसा माल बेचने पे सेल्स कितना आएगा 50,000, 50,000, 50,000, और कितना कितना सर ये फर्स्ट ईयर में आएगा 50,000, सेकेंड ईयर में आएगा 50,000 और थर्ड ईयर में आएगा 50,000। लेकिन सर दिक्कत बस एक ही है, दिक्कत ये है कि हम जो कैपिटल बजटिंग में कहते हैं कि यार आज इसका प्राइस कितना है 50, तो अगले साल भी 50 रुपए ही रहेगा, उसके बाद भी 50 रुपीज रहेगा, उसके बाद ये तो बेवकूफी वाली बात है यार। It means inflation भी तो है भैया, आप उसको कैसे बोल सकते हो। जो आज 50 है, मान लो इन्फ्लेशन का रेट कितना है 10%, वो 50 रुपए नहीं रहेगा, वो 55 हो जाएगा, प्राइस तो बढ़ेगा। तो उस हिसाब से जो 1000 यूनिट्स बेचोगे ना पहले साल में, उससे पचास फिफ्टी थाउजेंड नहीं आएगा, 55,000 आएगा। इन्फ्लेशन को भी तो कंसीडर करना पड़ेगा।
और सेकेंड ईयर में तो ये कैलकुलेटर और महँगा हो जाएगा, तो फिर कितना आएगा सर? फिर आएगा आपका और महँगा, मतलब जो पचास रुपए था, पचास रुपए था plus ten percent plus ten percent, तो सर साठ रुपए पचास पैसे इंटू वन थाउजेंड यूनिट, और फिर और दस परसेंट से महँगा हो जाएगा sir sixty six point five into one thousand, इस ये वाला कैश फ्लो। मतलब सर इन्फ्लेशन को भी कंसीडर करना है, हाँ जी वो तो करना ही पड़ेगा। तो ये वाला कैश फ्लो जिसमें इन्फ्लेशन को हमने इग्नोर कर दिया था, इसको हम बोलते थे real cash flow, real cash flow. और जिसमें इन्फ्लेशन को भी कंसीडर किया जाता है उसको बोलते हैं nominal cash flow, real nominal. Sir हम ऐसे नहीं निकाल सकते कि पचास हजार प्लस दस परसेंट, पचास हजार plus ten percent plus ten percent, fifty thousand plus ten percent plus ten percent plus ten, हाँ कर सकते हो, ठीक ओके। तो सर रियल कैश फ्लो सबसे पहला काम है कि यार इन्फ्लेशन का इफेक्ट कैसा दिया जाए। तो मैंने कहा रियल कैश फ्लो को कन्वर्ट करना है किसमें, नॉमिनल कैश फ्लो में। और क्या सेम वीडियो सेम लेक्चर मेरा ऑलरेडी डला हुआ है? यस सर, डिटेल में डला हुआ है यूट्यूब, पूरा कैपिटल बजटिंग के लेक्चर डले हुए, उसी से मैं रिवीजन कर रहा हूँ, उसी यही बोर्ड नोट्स है, बहुत सारे बच्चे बोर्ड नोट्स मांग रहे थे। तो सर ठीक है, साठ हजार तो सिक्सटी थ्री आ गया, पांच परसेंट का इन्फ्लेशन है तो sixty thousand into one point zero five, और यहां जाएगा sir one point zero five power two, one point zero five, one point zero five, yes sir. और सर पचास हजार प्लस, ठीक है सर समझ में आ गया। मैं अभी क्या सिखा रहा हूं, मैं अभी सिखा रहा हूं सिर्फ रियल कैश फ्लो को नॉमिनल कैश फ्लो में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। सर मान लो ये, सर ये मान लो नॉमिनल है, हम्म, थोड़ा खेल खेल रहा है अभी। अभी सर कॉन्सेप्ट क्या, कॉन्सेप्ट पे मैं नहीं आ रहा हूँ अभी, बस मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ रियल से नॉमिनल में कैसे पहुंचेंगे, नॉमिनल से रियल में कैसे पहुंचेंगे। सर नॉमिनल कैश फ्लो दिया है और पांच परसेंट पर एनम इन्फ्लेशन का रेट है, रियल में कन्वर्ट कर सकते हैं, कन्वर्ट कर, डिवाइड करेंगे एटी थाउजेंड, ये किया, ये दो साल बाद का है तो दो बार इन्फ्लेशन हटाया। सर इन्फ्लेशन हटाना है तो डिवाइड, हाँ ना यार, जब इन्फ्लेशन ऐड करना तो इंटू वन पॉइंट जीरो फाइव कर रहे थे, जब हटाना है तो डिवाइड करना है, स्वाभाविक बात है। ओके सर, तो अभी मैंने क्या किया सर, मान लो नॉमिनल कैश फ्लो दिया है और अगर क्वेश्चन में बोलेगा इन्फ्लेशन हटाइए तो हटा दिया मैंने। तो ये जो कैश फ्लो आया इसका नाम क्या है, इसका नाम है रियल कैश फ्लो, ठीक ओके। अब ये वाला पॉइंट बहुत ज्यादा आता है आपको, प्लीज इसको देख, ध्यान से देखना। रियल कैश फ्लो है मतलब विदाउट इन्फ्लेशन, पहले साल थर्टी टू थाउजेंड, फिर फोर्टी थाउजेंड, फिर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। इन्फ्लेशन का रेट फर्स्ट ईयर में है टेन परसेंट, सेकेंड ईयर में है नाइन परसेंट और थर्ड ईयर में है ट्वेल्व परसेंट। बताइए नॉमिनल कैश फ्लो क्या आएगा, this is most important.
थर्टी टू थाउजेंड है, दस परसेंट से बढ़ाना है, थर्टी फाइव टू हंड्रेड। अब ये चालीस हजार जो आज के हिसाब से है, तो पहले साल इन्फ्लेशन का रेट कितना, दस परसेंट, तो इंटू क्या करेंगे वन पॉइंट वन जीरो, और सेकंड ईयर बढ़ेगी, महँगाई है लेकिन अनुमान है कि नौ परसेंट से बढ़ेगा, तो इंटू जो ये फर्स्ट ईयर का आएगा उसमें नौ परसेंट से बढ़ाना। और सर ये, ये थर्ड ईयर का है, पर कौन सा परचेसिंग पावर आज के हिसाब से, तो सर पहले साल दस से, फिर नाइन से और फिर ट्वेल्व से, ठीक है। तो प्लीज ये वाला एग्जाम्पल अच्छा एग्जाम्पल है, और क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन है ये अच्छे से करोगे। अब कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। कॉन्सेप्ट की बात ये है कि अगर इन्फ्लेशन पिक्चर में है, ओके, अगर इन्फ्लेशन पिक्चर में है तो जो आप माल बेचोगे उस पर इन्फ्लेशन का इफेक्ट तो देना पड़ेगा। It means जो कैलकुलेटर आज फिफ्टी रुपीस का था वो एक साल बाद महँगा होगा, तो सर उस महँगाई का इफेक्ट तो देना पड़ेगा। तो भाई साहब राम जो पैसे लगा रहा था और राम जो मांग रहा था दस परसेंट, उसको उसमें भी तो इन्फ्लेशन नहीं है। जब उसने पैसे लगाया और उसने जो पैसे लगाया था किसी भी प्रोजेक्ट में, तो दस परसेंट इसको बोलते हैं real discounting rate without inflation, real. लेकिन सर इन्फ्लेशन का इफेक्ट तो देना पड़ेगा ना इस पे भी। यस, जो शेयर होल्डर है इन्फ्लेशन की वजह से उनका रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न तो बढ़ेगा, हाँ, इन्फ्लेशन प्रीमियम। बॉन्ड वैल्यूएशन में भी इन्फ्लेशन का इफेक्ट आया था जब हम सी ए पी एम कर रहे थे, तो आर एफ पे भी आया था, आर एम पे भी आया था, पता नहीं वो क्वेश्चन आपको याद है कि नहीं। मेरा बस ये कहना है कि दस परसेंट में क्या इन्फ्लेशन जुड़ा हुआ है? नहीं। इसको कौन सा रेट बोल रहा हूं मैं? रियल डिस्काउंटिंग रेट। पर इन्फ्लेशन का इफेक्ट तो देना पड़ेगा। अगर मैं इन्फ्लेशन का इफेक्ट दे देता हूं और इन्फ्लेशन है पांच परसेंट, तो बताओ इन्फ्लेशन जोड़ के जो रेट आता है उसका नाम होता है नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट। क्या नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट निकाल सकते हो? दस प्लस पांच पंद्रह परसेंट, लेकिन ऐसा नहीं होता। मैंने आपको इसका लॉजिक दिया था, बहुत सारा दिया था, बहुत सारा। मैं बहुत सारा लॉजिक यहाँ तो नहीं दे सकता, या थोड़ा तो मैं भी मजबूर हूँ। तो मैं ऐसा कर सकता हूँ कि यार कभी भी अगर रियल रेट दिया और इन्फ्लेशन दिया तो इन्फ्लेशन प्रीमियम जब जोड़ना होता तो वो जोड़ता ना, वो मल्टीप्लाई होता है। और मैंने क्या बताया था? Factor into factor, factor into factor, factor into factor कैसे बोल रहे हैं? मैं बोल रहा हूं वन पॉइंट वन जीरो, ये क्या है? फैक्टर किसका? रियल रेट, और इसको मल्टीप्लाई किससे कर देंगे? इन्फ्लेशन प्रीमियम इंटू one point zero five. तो ये जो आएगा ना, इसका नाम रहेगा नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट।
सर इसका मतलब ये हुआ रियल से नॉमिनल निकालना है तो प्लस नहीं करना है, प्लस भी सही है पर एक्यूरेट नहीं है। अगर एक्यूरेट निकालना है तो उसमें पाँच परसेंट, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि सिर्फ प्रिंसिपल पर फ-, इफेक्ट नहीं आता इन्फ्लेशन का, उसके इंटरेस्ट पे, पे भी आता। One plus one point one zero, principal plus interest, इन दोनों पे इन्फ्लेशन का इफेक्ट आता है। कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा नहीं घुस सकता मैं, सॉरी। आप यूट्यूब में तो लेक्चर डले हुए हैं, देख लेना। तो मेरा बस ये कहना है, जब भी रियल रेट से नॉमिनल निकालोगे तो फैक्टर को फैक्टर से मल्टीप्लाई करोगे, और सर इन्फ्लेशन हटाना है तो फैक्टर को डिवाइड कर दोगे, दैट्स it, मतलब प्रीमियम को डिवाइड कर दोगे। चलो देखिए, it means मुझे नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट निकालना तो फैक्टर इंटू फैक्टर कर दूंगा, बस और कुछ नहीं, फैक्टर इंटू फैक्टर। हम्म, कुछ टाइम के लिए वीडियो रुक गया था, ठीक है sir, okay sir, factor into factor. Suppose real discounting rate दिया और इन्फ्लेशन का रेट दिया तो हो जाएगा सर फिर तो फटाफट से one point one seven into one point zero four minus one into hundred, sir twenty one point six eight. ठीक, रियल नॉमिनल, रियल में इन्फ्लेशन जोड़ना पड़ेगा, अगर नॉमिनल दिया तो इन्फ्लेशन हटाना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा तो डिवाइड कर देना इन्फ्लेशन प्रीमियम का, फैक्टर डिवाइडेड बाय फैक्टर। अगर नॉमिनल दिया है तो सर रियल निकालने के लिए ट्वेल्व पॉइंट थ्री एट आ जाए। ओके, दो चीजें सीख ली हमने, रियल कैश फ्लो से नॉमिनल कैश फ्लो में कैसे पहुंचे और रियल डिस्काउंटिंग रेट से नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट में कैसे पहुंचे। जब भी आपको इन्फ्लेशन ऐड करना है तो ऐड नहीं करना होता, मल्टीप्लाई करना होता, चाहे कैश फ्लो में हो चाहे इसमें हो। और जब इन्फ्लेशन हटाना है तो माइनस नहीं करना होता, डिवाइड करना होता, बस इतनी सी बात है, बाकी और कुछ नहीं। ओके, तो सर कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट है भैया इन्फ्लेशन लेना है तो दोनों में लेना है, दोनों में मतलब कैश फ्लो में भी और डिस्काउंटिंग रेट। अगर इन्फ्लेशन नहीं लेना है तो दोनों में नहीं लेना। It means अगर आप रियल डिस्काउंटिंग रेट यूज कर रहे हो तो रियल कैश फ्लो यूज करोगे। रियल कैश फ्लो को रियल डिस्काउंटिंग रेट मतलब इन्फ्लेशन दोनों तरफ से उड़ा दीजिए। और अगर आप इन्फ्लेशन कंसीडर कर रहे हो तो दोनों तरफ कंसीडर करना पड़ेगा, रियल कैश फ्लो में भी कंसीडर करना पड़ेगा, मतलब आपको नॉमिनल कैश फ्लो लेना पड़ेगा और नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट लेना पड़ेगा। यही मैं यहां समझाने की कोशिश किया हूं। सर बाकी लेक्चर आप पैसे डिटेल में नहीं करवा सकता ना भाई, करवाता हूं तो फिर बच्चे रोते हैं मेरे नाम से, सर आठ घंटे का रिवीजन आया यार फॉरेक्स का, आपने हद नहीं कर दिया, इसलिए मैं चार घंटे में उड़ा रहा हूँ फॉरेक्स भी। देखो ना मैं तीन घंटे में खत्म करूंगा।
देखें, yes sir, cost of project है एक लाख, कैश फ्लो दिया सत्तर हज़ार, पचास हज़ार, चालीस हज़ार, डिस्काउंटिंग रेट है, और अगर इन्फ्लेशन नहीं है तो ये तो बच्चों वाला काम हो गया। सर ये डिवाइड वाला तो हमको आता है, सीधा एनपीवी निकालिए, चाहो तो आप फैक्टर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, या तो ऐसे एनपीवी निकालना या तो फैक्टर से मल्टीप्लाई करके एनपीवी निकालना। और मैंने आपको एक बात बताया हूँ स्पेशली, हाँ सर आप बता चुके हैं, अगर फैक्टर्स दिया तो फैक्टर्स से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। अभी क्या था, इन्फ्लेशन था क्या? नहीं था। अब क्वेश्चन में ये है, अगर इन्फ्लेशन दिया है, अगर इन्फ्लेशन दिया है फाइव परसेंट और आपको नॉमिनल कैश फ्लो लेना है और नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट लेना है, तो क्या आप एनपीवी निकाल सकते हो? जी, क्वेश्चन ये है। तो भैया सबसे पहले जो रियल कैश फ्लो है उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा नॉमिनल कैश फ्लो में, मतलब seventy thousand plus ten percent, fifty thousand plus ten percent plus ten percent और forty thousand plus ten plus ten plus ten, इस तरह से आपका क्या निकल जाएगा, नॉमिनल कैश फ्लो। और नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट कैसे निकलेगा सर? दस परसेंट एक फैक्टर आ गया वन पॉइंट वन जीरो और उसमें इन्फ्लेशन जोड़ना है वन पॉइंट जीरो फाइव, तो ये आ गया फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। और फिर मैंने डिस्काउंटिंग कर दिया, यह है नॉमिनल कैश फ्लो, यह है नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट, तो सर आंसर आ गया three five zero one one. Sir पहले भी तो थ्री फाइव जीरो वन वन ही आया था बेटे, आंसर तो एक ही आता है ना यार, आप नहीं समझ रहे, आंसर तो एक ही आएगा। आंसर अलग-अलग कब आ सकता है? जब इन्फ्लेशन रेट अलग-अलग हो, पहले साल अलग हो, दूसरे साल अलग हो, तीसरे साल अलग हो, और अलग-अलग, अलग-अलग चीज़ों पे हो, रेवेन्यू पे इन्फ्लेशन का रेट कुछ और हो, कॉस्ट पे इन्फ्लेशन का रेट कुछ और हो, तब आंसर डेप्रिसिएशन की वजह से। खैर मुझे बहुत ज़्यादा अभी रिवीजन के समय रिसर्च नहीं करवाना है। ओके सर, बात समझ में आ, ठीक है। अब ध्यान से मैंने यहाँ कुछ समझाया हूँ, काम की चीज़ है सर। हाँ सर, ये फैक्टर निकला कैसे? ये फैक्टर अगर हम फैक्टर से करें तो ये फैक्टर कैसे निकला सर? सिंपल सी तो बात है, one divided by one point one five five, sir point eight six six आ तो गया। और एक तरीका है, अब एक तरीका क्या है, सुनना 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 बेटे। जब मैंने यहाँ रेट लिया कितने परसेंट का, दस परसेंट का, ठीक है। अब यार एक्चुअल में मुझे बिल्कुल ध्यान से समझना, मतलब सर ये दस परसेंट का फैक्टर है, मतलब one divided by one point one zero किया, यस, और यहाँ one divided by one point one five five किया।
सर एक काम सुनो ना, ऐसा भी तो हो सकता है हम 1 डिवाइडेड बाय 1.10 करें और उसके बाद डिवाइडेड बाय 1.05 करें तो भी तो काम हो सकता ना। सर पहले ये वाला फैक्टर निकाल लिया और उसके बाद और डिवाइड कर दिया तो इन्फ्लेशन भी हटा दिया उसमें से। सुनो फैक्टर, फैक्टर देखो मैं कैसे निकाल रहा हूँ। It means मैं क्या कहना चाहता हूँ, मैं 0.909 है, कितने परसेंट का फैक्टर, 10% का फैक्टर, अगर उसको मैं 1.05 से डिवाइड कर दूं वापस तो क्या आंसर यही आ जाएगा? यही आ जाएगा। ये भी समझाया था, रिसर्च भी किया था हम लोगों ने इस पे। ओके, अगर रियल डिस्काउंट, सुनो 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 सुनो, अगर रियल डिस्काउंटिंग रेट का फैक्टर दिया है और इन्फ्लेशन का रेट दिया है और सर वो नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट का फैक्टर मांग रहा, मान लो फैक्टर, तो सर इसको सीधा डिवाइड कर दे देंगे इन्फ्लेशन प्रीमियम के फैक्टर से, तो आंसर आ जाएगा। यस, आंसर आ जाएगा। बहुत गहरी बात है। ओके सर देखते हैं, ये दिया है सर नॉमिनल कैश फ्लो दिया है, ठीक है, याद रखना नॉमिनल कैश फ्लो को नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट से, रियल कैश फ्लो को रियल डिस्काउंटिंग, ठीक है। नॉमिनल कैश फ्लो दिया है, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट दिया है, इन्फ्लेशन का रेट दिया है 5%। तो सर नॉमिनल कैश फ्लो के लिए नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट चाहिए और भाई रियल डिस्काउंटिंग रेट का फैक्टर दिया है, तो इसको अगर मुझे डिस्काउंटिंग करना है तो इस फैक्टर से कर ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि यह है नॉमिनल और ये है रियल, तो सर इससे मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा, इसको इसमें से इसको डिवाइड कर देंगे इन्फ्लेशन के फैक्टर से, तो नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट का फैक्टर आ जाएगा। ओके, ऐसा क्वेश्चन है क्या सर? नहीं है, पर आ सकता है, आया हुआ है किसी जमाने में, और एनपीवी आ जाएगा 2066। आगे चलें तो पहला क्वेश्चन करने जा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 44 हमारी बुक का। और सर अगर हमको हमारे AFM मॉड्यूल में देखना है तो आपको मिलेगा TYK17। पढ़े जी, yes. Firm has projected the following cash flow from a project. Sir ये पैसा जा रहा है 30 40 30, ये पैसा आ रहा है। The above cash flow have been made an expected price after recognising inflation. Sir मतलब इसमें इन्फ्लेशन को कंसीडर कर लिया गया है, यस। तो इस ये कौन सा कैश फ्लो है? Nominal cash flow. Cost of capital दिया है 10% और इन्फ्लेशन का रेट दिया है 5%। अब सुना ध्यान से, ये नॉमिनल कैश फ्लो है, ये डिस्काउंटिंग रेट कौन सा है? अगर ये नॉमिनल कॉस्ट ऑफ कैपिटल है तो बस बात खत्म, इसको नॉमिनल से बात कर लो, बात खत्म। पर यार अगर मैं ये नॉमिनल कैश फ्लो है और ये नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट है, एजम्पशन ले सकते हो। कैसी एजम्पशन हुई? तो सर फिर इन्फ्लेशन की जरूरत नहीं है, हम तो एनपीवी वैसे ही निकाल लेंगे। क्वेश्चन कभी ऐसा आएगा नहीं कि नॉमिनल भी दे देगा, नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट भी दे देगा कि चलो यार लॉटरी लग गई, फिर तो यार इन्फ्लेशन पड़ी क्यों रहे हो। It means ये वाला कॉस्ट ऑफ कैपिटल है रियल। अच्छा सर रियल मानना ही पड़ेगा और उस पर इन्फ्लेशन को यूज करके डिस्काउंटिंग रेट निकालना पड़ेगा 15.5 पर, फिर तो काम हो जाएगा। मैंने टेबल बनाकर करवाया हूँ प्रॉपर प्रेजेंटेशन के साथ, आपको जैसे चाहे वैसे कर सकते हो। बस ये नॉमिनल कैश फ्लो है तो डिस्काउंटिंग रेट मैंने नॉमिनल लिया, एनपीवी पॉजिटिव है, एक्सेप्ट कर लीजिए प्लीज यार, मॉड्यूल के क्वेश्चन कर लेना भाइयों। ठीक, और एक क्वेश्चन दिया था, इसको मैंने होमवर्क दे दिया था, ये टी वाई के 18। मुझे आज तक समझ में नहीं आया कि इंस्टीट्यूट ने एक ही क्वेश्चन को दो दो बार क्यों दे दिया। 72 30 40 30, ठीक है सर। तो अब वो cash flow have been made and expected price after, फिर वही इन्फ्लेशन को कंसीडर कर दिया गया, मतलब सर ये नॉमिनल कैश फ्लो है, यस। कॉस्ट ऑफ कैपिटल 10%, वही वाला तो क्वेश्चन है सर। एक्सपेक्टेड एनुअल इन्फ्लेशन का रेट दिया 5%, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर 10% के हिसाब से दिया है। सर क्या करें, इसको कन्वर्ट कर लीजिए किसमें, मतलब सर इसको डिवाइड कर सकते हैं 1.05 से, इसको 1.0, ऐसे भी कर सकते हैं आप, जैसे चाहे वैसे कर सकते हैं। तो दो अल्टरनेटिव है, या तो जो नॉमिनल दिख रहा है उसमें से इन्फ्लेशन हटा दो तो क्या जाएगा रियल, और ठीक है जैसे करना है। इंस्टीट्यूट ने बहुत सारे अल्टरनेटिव जो मैंने पहले करवाया था ना वैसा कर लो, बात खत्म हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर 46 AFM मॉड्यूल में है टी वाई के 19। मैं पहले भी बोल रहा हूँ कि इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल के सारे क्वेश्चन मैंने करवाया हूँ एडवांस कैपिटल बजटिंग में, क्योंकि मैंने सिंपल से जितने भी क्वेश्चन है सब यहीं हो जाएगी, आपके रिवीजन में हो जाएगी। तो सर के एल एम लिमिटेड, अ, को 15 लाख की जरूरत है फॉर अ न्यू प्रोजेक्ट, ठीक है, 15 लाख रुपए लगाना है, 3 साल लाइफ है, सैलवेज है नहीं, डेप्रिसिएशन है 5 lakh. Given below are projected revenue and cost, तो रेवेन्यू दे रखा है 1 2 3, और कॉस्ट भी दे रखा है हर साल का, एक्सक्लूडिंग डेप्रिसिएशन, इग्नोरिंग इन्फ्लेशन, मतलब सर ये रियल है, real cash flow, yes real cash flow, ठीक है। टैक्स का रेट है 35%, कॉस्ट ऑफ कैपिटल है 14%, तो सर ये कौन सा है 14%, रियल डिस्काउंटिंग रेट है कि नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट है, रियल या नॉमिनल सोचेंगे। Inflation rate for revenue and cost ये दे रखा है सर, ये दे रखा है रेवेन्यू और ये दे रखा है कॉस्ट, और 14% का फैक्टर दे रखा है, और पूछ रहा नियरेस्ट रुपीस में काम करना है आपको, एनपीवी निकालना। अब स-, सबसे ज्यादा समस्या क्या है मालूम है?
कि सर हमको रियल वाले अप्रोच से करना है कि नॉमिनल वाले अप्रोच से करना है। पहली बात सुन लो, सुन लो, काम आएगा। क्या रेवेन्यू में इन्फ्लेशन का रेट अलग है? हाँ सर। क्या कॉस्ट में इन्फ्लेशन का रेट अलग है? यस। जब भी ऐसी सिचुएशन आएगी भाइयों तो ये आपको हमेशा हमेशा जो फॉलो करना है वो आपको नॉमिनल कैश फ्लो टेक्निक से ही काम करना पड़ेगा। मतलब आपको इन्फ्लेशन को कंसीडर करना ही पड़ेगा, आप रियल वाले तरीके से नहीं कर सकते। ओके, और सर ये डिस्काउंटिंग रेट कौन सा दिया है, नॉमिनल की रियल? सोच लो। अगर जिन बच्चों का कहना सर ये रियल डिस्काउंटिंग रेट दिया है, बिल्कुल सही। अगर ये रियल डिस्काउंटिंग रेट दिया है भाइयों तो निकालो फिर नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट कैसे निकालोगे? ये वाला इन्फ्लेशन का रेट लोगे कि ये लोगे? कुछ भी बात कर रहा हूं। It means ये सर क्या है? सर ये नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट है, सीधी सी बात है। यस, कैसे पता लग रहा फिर से? पहली बात कैसे पता लगा कि हमको नॉमिनल कैश फ्लो अप्रोच से ही करना है, कैसे पता लग रहा है? उसकी वजह है कि रेट्स अलग-अलग है रेवेन्यू के कॉस्ट के, इसलिए मुझे नॉमिनल अप्रोच से ही करना है। ये तो फाइनल हो गया। तो सर इसको हम कन्वर्ट करेंगे नॉमिनल में, ठीक है सर। अब सर डिस्काउंटिंग रेट की बात कीजिए ना, 14%। डिस्काउंटिंग रेट रियल है कि नॉमिनल, बस यहां फंसे हुए थे। अगर इसको मैं रियल मानता हूं तो फिर इसको मुझे नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। करूंगा कैसे, इसका किसका दिक्कत ये थी, इसलिए हमने इसको माना कि ये नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट है, एक वजह ये और फैक्टर भी दिया हुआ है। ठीक है, काम करें। तो सबसे पहले रेवेन्यू को देखते कितने कितने। बोले रेवेन्यू है भैया 10 लाख, पहले साल इन्फ्लेशन है 9% से, तो 9% से बढ़ा दिया। फिर सर 9% के बाद 8% से, मतलब 13 लाख लोगे तो पहले 9% बढ़ाओगे फिर 8% बढ़ाओगे, ठीक है जी, ये भी हो गया। उसके बाद सर 14 लाख है तो पहले 9 फिर 8 और उसके बाद 6, तो ये भी कर लिया। ऐसे ही किसकी बात कर लो, कॉस्ट, तो कॉस्ट भी इसी रेशियो में बढ़ा दिया आपने। यहां तक कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत। अब रेवेन्यू मिल गया और कॉस्ट मिल गया तो बस हम बना रहे हैं और हम काम कर रहे हैं नॉमिनल कैश फ्लो और नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट को यूज करेंगे। रेवेन्यू हो गया सर, कॉस्ट हो गया, तो इसका नाम है कैश फ्लो बिफोर टैक्स या ईबीडीटी, आपको जो बोलना है बोलो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। Earning before depreciation and tax भी बोल सकते हैं, ईबीडीटी, ठीक है, हम सीएफबीटी बोल रहे हैं, ठीक है। कैश, ऐसा कैश फ्लो जिसमें से डेप्रिसिएशन भी माइनस नहीं हुआ और टैक्स भी। तो सर पहले डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे, और सर डेप्रिसिएशन पे कभी इन्फ्लेशन का इफेक्ट नहीं पड़ता है। कभी देखा कि डेप्रिसिएशन महंगा हो जाता है? नहीं सर। तो सर डेप्रिसिएशन तो उतना ही लोगे, 5 लाख 5 लाख 5 लाख, तो ये आ गया प्रॉफिट बिफोर टैक्स, फिर टैक्स कर लिया। और डेप्रिसिएशन क्यों माइनस किया आपको पता है? हाँ सर, ये मैं सीए इंटर वाला तो नहीं पढ़ाऊंगा यार, ठीक है।
और जिनको दिक्कत है ना सी इंटर, वैसे तो आप बेसिक क्लास देख सकते हो, CA Final में मैंने करवाया हूँ, और तो भी इसमें दिक्कत है ना भाइयों, तो सीए इंटर की क्लास भी डल रही है, वहाँ से देख लेना। पहली, पहली लेक्चर में समझाया हूँ कि ये क्या कर रहा है करके, डेप्रिसिएशन क्यों है सर वो पता है हमको। ओके सर, तो सी एफ बी टी में से टैक्स माइनस करोगे तो सी एफ ए टी आ गया, और डिस्काउंटिंग रेट तो नॉमिनल ही दिया हुआ है तो सबको किया, तो एनपीवी आ गया one double nine six five और एनपीवी पॉजिटिव है तो प्रोजेक्ट शुड बी एक्सेप्टेड। फिर बच्चों का ना पता नहीं रेगुलर क्लास में ऐसा ही होता है, बच्चे कुछ ना कुछ खोज कर निकाल लेते हैं। और आप लोगों ने क्या खोज कर निकाला था, आपका कहना था सर मान लो ऐसा है दस हजार बारह हजार ये है रियल, मान लो ऐसा है, ऐसा पूछा था सर मान लो वाला क्यों करवा रहा हो, हाँ, इसको मैं क्यों करूँ, ऐसा क्वेश्चन नहीं है, जब नहीं है तो एक्स्ट्रा दिमाग क्यों चलाए, ऐसा क्वेश्चन आया नहीं है, जबरदस्ती मुझसे पूछा था तो मैंने प्रूव करके बताया था अगर ऐसा ऐसा है सिर्फ एक ही में है तो आप कैसे काम कर सकते हो, तो ये मैंने बताया था कि देखो भैया ऐसा होगा तो ऐसे भी कर सकते थे, ऐसे भी कर सकते थे। जिनको पढ़ने का शौक है वो पढ़ लेना, मैं नहीं करवा रहा हूँ ये चीज़, ये हमारे एग्जाम ओरिएंटेड नहीं है। ओके, क्वेश्चन नंबर 47, अ, इलस्ट्रेशन नंबर 1 है। अगर आप AFM मॉड्यूल की बात करोगे तो वहां इलस्ट्रेशन नंबर 1 मिल जाएगा। देखें, यस, तो प्रोजेक्ट में पैसा लग रहा है 40,000, रेवेन्यू आ रहा है विदाउट इन्फ्लेशन, मतलब इन्फ्लेशन नहीं है सर, मतलब रियल, रियल कैश फ्लो, और एनुअल कॉस्ट टैक्स ये भी विदाउट इन्फ्लेशन है, ठीक है भैया, ये भी रियल कैश फ्लो है। लाइफ है 4 साल, टैक्स का रेट है 50%, cost of capital include, sir ये नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट, तो एक ही तरीका है ना यार, जब रियल है तो रियल ही रहने देते हैं, रियल ही रहने देते हैं, इसको कन्वर्ट कर देंगे किसमें, रियल में, ठीक है। तो मैंने पहले 30,000 लिया, कॉस्ट का 10,000 लिया, सी एफ बी टी आ गया, डेप्रिसिएशन ले लिया, 40,000 डिवाइडेड बाय 4, P B T tax, C F A T आ गया। और मैंने क्या किया, नॉमिनल को कन्वर्ट किसमें कर दिया, रियल में, और डिस्काउंटिंग करके आंसर निकाल लिया। सर ये एग्जाम्पल सिंपल था, क्वेश्चन सिंपल था। इलस्ट्रेशन नंबर 2, इसी टाइप का क्वेश्चन करवाए हूं मैंने, मतलब सर ये हमारे टेस्ट योर नॉलेज में भी दिया है और हमारे इलस्ट्रेशन में भी दिया है, बनता है करने का, मतलब इलस्ट्रेशन में भी दिया है और टीवाईके में भी दिया है, जो अभी हमने किया है वैसी वाला क्वेश्चन है, तो प्लीज देख लेना सर ये एलडीआर है कि पक्का लास्ट डे आपको देख के जाना चाहिए पर।
ओके, तो ये था इन्फ्लेशन, खत्म। वाह सर मजा आ गया। आज तो मुझे दो ही टॉपिक करवाना था, एक inflation in capital budgeting, okay, और सर मतलब छोटा सा टॉपिक है। हाँ सर आपकी क्लासेस में इतना टाइम, भाई क्लासेस में हम रिसर्च करते तो टाइम लगता है, आप खुद ही बोलते नहीं सर ऐसा नहीं ऐसा हो गया तो ऐसा नहीं ऐसा हो गया तो, तो क्लासेस लंबी जानी है। ऐसा नहीं है कि खत्म हो गया, बहुत कुछ है इसमें। Risk analysis in capital budgeting, और एज पर आपका मॉड्यूल, अगर मॉड्यूल में देखोगे तो उन्होंने रिस्क को तीन पार्ट में बांटा है। रिस्क एनालिसिस में एक स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स और एक कन्वेंशनल टेक्निक्स और एक अदर टेक्निक्स, ऐसे तीन पार्ट में बांटा है। ठीक है, सबसे पहले बात है स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स, याद रखना इसको अच्छे से समझना, क्योंकि कल की क्लास में हिलियर मॉडल और हर्ट्स मॉडल ये सब रिवीजन होगा और उसमें बच्चों को पता है प्रॉब्लम क्या जा रही है, डिपेंडेंट कैश फ्लो कब माने, कब हिलियर मॉडल लगेगा, कब हर्ट्स मॉडल लगेगा, कब डिपेंडेंट माने, कब इंडिपेंडेंट। तो कल मैं और एक्सप्लेन कर दूँगा अच्छे से, तो आपको एक काम याद हो जाएगा। अदर खैर जो पहली बार देख रहे हैं उनका चल क्या रहा है, उनको ऐसा लग रहा होगा। सबसे पहले बात करें स्टैटिस्टिकल। सर इसमें होता क्या है? कुछ नहीं होता भाई, तीन चीजें हैं। हम कहते हैं कि ये एनपीवी आएगा, पर क्या पक्का आएगा? पक्का कैसे बोल सकते? डेविएशन हो सकता है क्या? हाँ, तो निकालो ना स्टैंडर्ड डेविएशन। आप कैसे कह सकते हो कि पक्का ये एनपीवी आएगा? एनपीवी ज्यादा भी हो सकता है, एनपीवी कम भी हो सकता है, तो आप डेविएशन निकालिए। और डेविएशन निकालने के लिए अगर दो प्रोजेक्ट है तो फिर आप कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकालिए, और जिसका सीवी कम है वो ज्यादा रिस्की है। याद है ना पोर्टफोलियो? हाँ सर, बस वही है और कुछ नहीं। In this technique we calculate standard deviation, coefficient of variation to find out risk, और ये सब आता है आपको फॉर्मूला। एक एग्जाम्पल के थ्रू डिस्कस भी किया था यार, बिजनेस चलेगा वो डिपेंड किस पे करता है? इकोनॉमी। तो बोले इकोनॉमी ये भी हो सकती है बूम, नॉर्मल रेसेशन, एनपीवी ये भी आ सकता है, एनपीवी ये भी आ सकता है, एक सिनारियो के हिसाब से एनपीवी ये भी हो, तो आपको एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना है, वेरिएंस भी निकालना और स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकालना। वेरिएंस पूछा है तो निकालना पड़ेगा, कुछ नहीं करना है यार, वही प्रोबेबिलिटी, वही एक्स, वही पी एक्स और x minus x minus x bar, और उसको मल्टीप्लाई कर स्क्वायर करके प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ गया वेरिएंस। और वेरिएंस जो आया और एक्सपेक्टेड एनपीवी ये आ गया, वेरिएंस को स्क्वायर रूट किया तो ये आ गया स्टैंडर्ड डेविएशन। ये मुझे नहीं समझाना है, ये आपके लिए बच्चों वाला काम है।
ओके ठीक, ये वाला क्वेश्चन सर ये हमारे बुक का है कि हाँ जी, टी वाई के सिक्स, टी वाई के सिक्स। ओके पढ़े। लिखा शिवम लिमिटेड के पास दो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रोजेक्ट है। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव पता है आपको, बोले दोनों में से कोई एक सेलेक्ट करना है। ए में पैसा लग रहा है थर्टी सिक्स थाउजेंड और बी में पैसा लग रहा है तीस हजार, और एनपीवी ये आ सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी ये भी आ सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी। ठीक है जी, पहले नंबर पे मांग रहा है एक्सपेक्टेड एनपीवी। मेरे ख्याल से मैंने टेबल बनाया होगा, हम्म, ये बनाया एक्सपेक्टेड एनपीवी और स्टैंडर्ड डेविएशन मांग रहा है, तो मेरे ख्याल से ये टेबल मुझे एक्सप्लेन नहीं करना पड़ेगा। इसका एक्सपेक्टेड एनपीवी आया नौ हज़ार और इसका भी एक्सपेक्टेड एनपीवी आया नौ हज़ार। इसका स्टैंडर्ड डेविएशन आया फोर फोर फाइव जीरो और इसका स्टैंडर्ड डेविएशन आया फोर फोर फाइव जीरो। तो अगर मैं कहूं कि दोनों में से कौन सा प्रोजेक्ट करें, तो दोनों का एनपीवी तो समान है, लेकिन इसका स्टैंडर्ड डेविएशन कम है, तो हमें प्रोजेक्ट बी करना चाहिए हंड्रेड परसेंट। बट चाहो तो सीवी भी निकाल लेना अगर दिल करे। यहाँ तो ये दिख रहा है यार, जिसका डेविएशन भी कम है, एनपीवी बराबर है, ओके, पर सीवी भी निकालोगे तो आंसर वही आएगा कि ये ज्यादा रिस्की है क्योंकि इसका सीवी कम है। सॉरी मैं शार्प रेशो समझ रहा था, डेविएशन ऊपर है, सॉरी सॉरी सर, जिसका सीवी ज्यादा है, जिसका सीवी ज्यादा है वो ज्यादा रिस्की, गलती से बोल दिया था मैं, शार्प रेशो याद हो गया ना यार पोर्टफोलियो का। हाँ सर, जिसका सीवी ज्यादा वो ज्यादा रिस्की, उस हिसाब से हमें प्रोजेक्ट बी करना चाहिए। अब यार बेकार की बात मालूम है इस क्वेश्चन में क्या पूछा, पीआई पूछ लिया। पीआई, पीआई मतलब पीवीसीआई डिवाइडेड, बेकार में पूछा है, मुझे समझ में नहीं आता क्यों पूछा। तो सर पीवीसीआई डिजायरेबिलिटी फैक्टर बोलते थे आप लोग, याद करो। सर पीवीसीआई एक ही बार आया है, सर पीवीसीआई कैसे आएगा आप भी मालूम है, एनपीवी कैसे निकालते हो सर? एनपीवी निकालते हैं पीवीसीआई माइनस पीवीसीओ। क्या हमको एनपीवी पता है? हाँ सर पता है। क्या हमें पीवीसीओ पता है? तो पीवीसीआई तो निकल ही जाएगा, वही मैंने किया है, इसका पीवीसीआई, और बस पूछा भर है और कुछ नहीं। तो ये क्वेश्चन देख सकते हो आप, एक एग्जाम्पल भी लिया हूँ, एग्जाम्पल एक बार मैं पूरा ही करवा रहा हूँ, ठीक है, ओके सर। देखिए क्या, yes sir, cost of project है एक हज़ार, लाइफ है पाँच साल, प्रोबेबिलिटी दिया और कैश फ्लो दिया, और कैश फ्लो हर साल आएगा per annum. Cost of capital है दस परसेंट। क्या आप एक्सपेक्टेड एनपीवी निकाल सकते हो? एक्सपेक्टेड एनपीवी दो तरीके हैं, प्लीज इसको समझ लो, क्योंकि हिलियर मॉडल आएगा तो परेशान हो जाओगे आप, मैं अभी भी बोल रहा हूँ। तो पहला काम ये है कि कैश फ्लो को मल्टीप्लाई कर दीजिए और एक्सपेक्टेड कैश फ्लो आ जाएगा पर एनम।
एक्सपेक्टेड कैश। और फिर क्या कीजिए आप एनपीवी निकाल लीजिए। हर साल एक्सपेक्टेड ये आएगा तो ये जो एनपीवी निकलेगा इसका नाम है एक्सपेक्टेड एनपीवी। मैंने कैश फ्लो को मल्टीप्लाई किया, लेकिन अगर देखो ना लॉजिकली तो यार 300 300 300 पर एनम आ सकता। तो पहले इस सिनारियो, सिनारियो बोलते हैं, इस सिनारियो के हिसाब से एनपीवी निकालिए, फिर इस सिनारियो के हिसाब से एनपीवी निकालिए, फिर इस सिनारियो के हिसाब से एनपीवी निकालिए, तीन एनपीवी निकालिए और उसको फिर ये देखो मैंने तीन एनपीवी निकाला और तीन एनपीवी को फिर प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया तो ये आया एक्सपेक्टेड एनपीवी एक्चुअल में। Deviation x minus x bar, मैंने कहा चलो यार टेबल के बिना भी हो सकता तो मैंने वो भी सिखाया, x minus x bar square into probability, और ये आ गया स्टैंडर्ड डेविएशन। लॉजिकली ऐसे कर सकते हो। इंस्टीट्यूट ने कभी-कभी यार एनपीवी कौन निकाले तीन सिनारियो में, तो उन्होंने क्या कर रखा है, उन्होंने कैश फ्लो को ही एक्सपेक्टेड कर रखा है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अच्छा आईसीएआई ने क्या कर रखा, मैं आपको बता रहा था लॉजिकली तो ये होता है, आईसीएआई ने क्या कर रखा है इस टाइप का क्वेश्चन में, उन्होंने कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया बस। हमने किसका एनपीवी का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला, वो कभी-कभी क्या कर रहा है कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल रहा है, ठीक है। इसका मतलब सर अगर कैश फ्लो दिया हुआ है तो कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालो भाई, यही काम किया है। It means ये वाला क्वेश्चन है जिसमें मैं, जिसके लिए मैं चर्चा कर रहा था वो है टी वाई के टू। ये गलत कर रखा है, मेरी नज़रों में गलत है, पर ये क्वेश्चन आपको याद करना पड़ेगा। बहुत सारे बच्चों को दिक्कत आएगी कि सर यहाँ हिलियर मॉडल क्यों नहीं लगेगा, भैया ये आपको याद करना पड़ेगा। ओके देखिए क्या, यस प्रोबेबिलिटी दिया, कैश फ्लो दिया है और प्रोजेक्ट बी का भी कैश फ्लो दिया है, ठीक है, लाइफ भी दिया और कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट भी दिया और सेवन परसेंट आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी दिया और पूछ रहा कि बताइए प्रोजेक्ट, अ, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। लॉजिकली क्या होना चाहिए था, छः छः लाख के हिसाब से एनपीवी निकालते, फिर चार चार लाख के हिसाब से, फिर दो दो लाख के हिसाब से, फिर स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते। उन्होंने कुछ नहीं किया, उन्होंने एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लिया चार लाख और एक्सपेक्टेड कैश फ्लो के हिसाब से एनपीवी निकाल लिया ग्यारह लाख चालीस हजार, और फिर ऐसी प्रोजेक्ट बी का भी, और फिर स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया। स्टैंडर्ड डेविएशन समझ रहे हो ना आप? हाँ सर, स्टैंडर्ड डेविएशन मतलब सर ये आपका ये इसके हिसाब से एक्सपेक्टेड एनपीवी के हिसाब कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला, वही मैं आपसे बोल रहा हूँ, उन्होंने कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन, ये आपको याद करना पड़ेगा। इस, इस सॉल्यूशन से, इस प्रेजेंटेशन से मैं बहुत ज़्यादा खुश नहीं हूँ, पर मेरी खुशी से कोई लेना देना नहीं है, आपको तो नंबर चाहिए।
ठीक, ये वाला क्वेश्चन टी वाई के सिक्सटीन, टी वाई के थ्री है, हमारी बुक में क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखोगे तो दो प्रोजेक्ट हैं, एनपीवी दिया है दोनों का और स्टैंडर्ड डेविएशन भी दे रहा है, और बोल रहा कि कौन सा प्रोजेक्ट करोगे। अब यार दिक्कत है कौन सा प्रोजेक्ट करोगे, तो अगर मैं देखूँ एनपीवी के हिसाब से तो मुझे ये करना चाहिए और डेविएशन के हिसाब से मुझे ये करना चाहिए, तो सीधी सी बात है। वैसा जवाब दे दीजिए आप, जवाब क्या दोगे? As per NPV we should project Y, we should do project Y, और as per risk, uh, project X should be chosen. ठीक है, बात समझ में आ रही है ना यार? हाँ सर, सीधी सीधी बात है, पर फिर भी दिल करेगा तो सीवी निकाल लेना। It means point number one, आपको उस हिसाब से ही जवाब देना पड़ेगा जिस हिसाब से वो पूछ रहा है। अगर हम रिस्क ज्यादा लेना चाहते हैं तो प्रोजेक्ट वाई अच्छा है, अगर हम रिस्क ले, कम लेना चाहते हैं तो प्रोजेक्ट एक्स अच्छा है। पूछ रहा अगर हम सीवी यूज करते तो क्या आपका, तो सीवी निकाल के डिसीजन दे देना, जिसका हाई सीवी मतलब हाई रिस्क, ठीक, हाई सीवी है मतलब हाई रिस्क। गलती से मैं, ठीक है सर वो हम समझ गए थे। और बोल रहा कि बताइए मोर अप्रोप्रिएट कौन सा है? मोर अप्रोप्रिएट तो मेरे हिसाब से सीवी ही है, पर इन्होंने कहानी अपने हिसाब से लिख रखा है, तो आप देख लेना इसको। तो वैसे भी मैंने होमवर्क दिया था। इलस्ट्रेशन नंबर फोर कुछ भी नहीं था, तो प्लीज ये क्वेश्चन मैं नहीं करवा रहा हूँ रिवीजन में, आप देख लोगे, बुक तो आपके पास होगी। ओके, तो एक था स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स <clears throat> जिसमें कुछ करना ही नहीं था, स्टैंडर्ड डेविएशन और एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना था। अब दूसरा conventional techniques. Okay, conventional techniques में दो चीजें करवाना, आरएडीआर और certainty equivalent approach, risk adjusted discounting rate और सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच। तो बात सर ये तो सबके सब सीए इंटर का, हाँ जी मैं जानता हूँ सीए इंटर का काम, रिवीजन तो करना ही पड़ेगा सर, चाहे आपने सीए इंटर में भी क्यों ना कर रखा हो। ओके सर, आरएडीआर क्या बोलता है? आरएडीआर मैंने एग्जाम्पल याद दिला देता हूँ। मैंने कहा यार मान लो मैं अपनी क्लास चला रहा हूँ, ठीक है सर, सर आपकी क्लास कौन सी है? सी ए, सी एम ए वगैरह की, ठीक है सर, सी ए वगैरह पढ़ाते हो, और यह आप लोग, और आप लोगों से मैं बोल रहा हूँ प्लीज़ मुझे पैसे चाहिए, पैसे चाहिए, और आप लोग बोलते हैं अगर बैंक में जमा करते तो हमको कितना परसेंट रिटर्न मिलता है? आठ परसेंट। इसको मैंने क्या नाम दिया था? Risk free. और आपने मुझे मेरे पास पहले पैसे लगाया हुआ है क्योंकि आप मुझसे पंद्रह परसेंट चार्ज कर रहे थे। बात समझने की कोशिश करना, मैं हूं कंपनी, आप सोच रहे आपने मुझे पहले पैसे दिया है और किस लिए दिया है मालूम है? क्योंकि मेरी सीए की क्लासेस चल रही है। तो बोले हमको रिटर्न भी चाहिए। मैंने कहा कितना रिटर्न चाहिए? बोले फिफ्टीन परसेंट। मैंने कहा ठीक है पंद्रह लेते ले लेना, कोई दिक्कत नहीं है। It means अभी आपका मेरे यहाँ पैसा लगाया तो उसका कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है? Fifteen percent, discounting rate fifteen. लेकिन वही पैसा अगर आप बैंक में जमा करते तो वहां रिस्क फ्री है, तो वहां से डिस्काउंटिंग रेट कितना? आठ परसेंट। इसको क्या बोलते हैं? Risk free rate. मैं वापस आपके पास आया और मैं बोल रहा हूँ सुनो ना मुझे पैसे चाहिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन है सर कहाँ लगाने वाले हो? मैंने कहा मुझे अपने ही बिजनेस में लगाना है, सी ए सी ए की क्लास उसी को एक्सपांड कर रहा हूँ। बोले ठीक है सर जितना दे रहे हैं उतना दे दो, पंद्रह परसेंट है आपका एक्चुअल में कॉस्ट ऑफ कैपिटल, तो आप पंद्रह परसेंट। एक्चुअली सर ये जो एक्स्ट्रा चार्ज किया जा रहा है ना, रिस्क फ्री पे आठ और आपसे पंद्रह, तो ये सात परसेंट क्यों एक्स्ट्रा मांगा जा रहा है? रिस्क प्रीमियम, क्योंकि सर हम आपको पैसे दे रहे हैं, पता नहीं क्लास चलेगी कि नहीं चलेगी, इसलिए हम सात परसेंट रिस्क प्रीमियम का मांग रहे हैं। इसको बोलते हैं नॉर्मल रिस्क प्रीमियम। ठीक, अगर आपसे जो फंड उठा रहा हूं, अगर इसको मैं वापस उसी बिजनेस में लगा रहा हूं, सेम बिजनेस में, तो भी आप कहोगे ठीक है सर रिस्क प्रीमियम का साथ दे देना, पहले भी आप सेवन परसेंट दे रहे थे, अभी भी सेवन दे दीजिए, दिक्कत नहीं। मैंने कहा सुनो ना यार, मैं अपने बिजनेस में नहीं लगा रहा हूं, मैं सोच रहा हूं जे डबल ई की क्लासेस कर लिया। बोले सर रिस्क तो ज्यादा है, क्योंकि आप सिमिलर बिजनेस में नहीं लगा रहे हो, नए बिजनेस में घुस रहे हो। तो बोले फिर रिस्क प्रीमियम का डबल हम आपसे चार्ज करेंगे। It means risk premium था कितना सर? सेवन, तो सेवन इंटू टू कितना? फोर्टीन प्लस रिस्क फ्री का कितना? आठ, हम इतना चार्ज करेंगे। रिस्क ज्यादा रहेगा क्योंकि रिस्क तो डबल है ना, इसको बोलते हैं रिस्क इंडेक्स। रिस्क डबल है तो रिस्क प्रीमियम भी डबल। सर ये सीएपीएम जैसा है कि वैसे ही है कुछ? और मैं कहता हूं नहीं यार मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी में पैसा लगा रहा हूं जिसमें आपको पक्का पक्का मिलेगा, तो फिर बोले ठीक है आठ परसेंट दे दो सर चल जाएगा। It means मैं क्या कहना चाहता हूं, मैं ये कहना चाहता हूं कि आप जो पैसा लगाते हो डिस्काउंटिंग रेट डिपेंड करता है कि आप कहां पैसा लगा रहे हो, ठीक है, उस रेट से डिस्काउंटिंग की, और जिस रेट से मतलब सर रिस्क के हिसाब से डिस्काउंटिंग रेट एडजस्ट होता है, यस रिस्क के हिसाब से डिस्काउंटिंग रेट एडजस्ट होता है, उसको बोलते हैं आर ए डी आर, और उसी रेट से आपका डिस्काउंटिंग किया जाता है कैश फ्लो। That's it. Steps लिखवा रखा है और मैंने बताया आर ए डी आर अगर सेम बिजनेस है तो simple risk normal risk premium add कर देंगे, और सर अगर बिजनेस अदर बिजनेस है तो रिस्क इंडेक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। और सर कभी-कभी सीवी दिया रहता है, और सीवी का मैंने क्या कहा था, अगर, अ, हायर सीवी है तो हायर आरएडीआर यूज करेंगे, सिंपल है, और फिर एनपीवी निकाल लेंगे। देखिए एक आध क्वेश्चन।
ये वाला क्वेश्चन टी वाई के फिफ्टीन, ठीक है, इसमें क्या है सर, इसमें प्रोजेक्ट एक्स में पैसा लगाना है, कितना, दो लाख दस हजार, पाँच साल लाइफ है, सत्तर हजार आएगा, और इसका सीवी दिया वन पॉइंट टू, अगर वन पॉइंट टू के सामने देखो तो आर ए डी आर कितना यूज करना है, सिक्सटीन परसेंट, और उसका फैक्टर भी दिया है, तो सर सत्तर हजार into three point two seven four minus दो लाख दस हजार, तो एन पी वी हो जाएगा। ठीक है, कुछ था नहीं इसमें, करने वाली कोई बात नहीं थी। आगे बढ़ो, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, और क्या हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है? यस, टी वाई के सिक्सटीन। पढ़े, बोले सर न्यू प्रोजेक्ट लिमिटेड, ठीक है, तीन प्रोजेक्ट है, P one, P two, P three, इसमें पैसा लग रहा है पंद्रह लाख, इसमें लग रहा है ग्यारह लाख, इसमें लग रहा है उन्नीस लाख, रिस्क इंडेक्स दिया हुआ है, मतलब सर ये अदर बिजनेस है, सेम बिजनेस नहीं है। और normal required rate of return कितना है पंद्रह, और रिस्क फ्री रेट कितना है दस परसेंट, तो पंद्रह माइनस दस नॉर्मल रिस्क प्रीमियम कितना हो गया पाँच, रिस्क इंडेक्स से मल्टीप्लाई करते जाएँगे तो आर ए डी आर निकल जाएगा। ठीक है, बच्चों को दिक्कत हुई थी बस एक ही जगह की टैक्स रेट दिया हुआ था फोर्टी परसेंट, मैंने कटवा दिया था। तो बच्चों का कहना सर क्वेश्चन में टैक्स रेट दिया फोर्टी परसेंट, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो यूज होगा। बहुत सारे बच्चों का कहना सर इसमें से टैक्स माइनस कर देते हैं, अपनी अपनी ओपिनियन यार टैक्स दिया तो सर हम कैश फ्लो बिफोर टैक्स मान लेते हैं, डेप्रिसिएशन वेप्रिसिएशन का यूज करेंगे, बहुत कुछ कहा था। सीधी सी बात है, इंस्टीट्यूट ने टैक्स रेट यूज नहीं किया है, हम भी यूज नहीं करें। और मैं एजम्पशन ले लूंगा कि ये जो कैश फ्लो दिया ये आफ्टर टैक्स है। और सर हमारा मन करेगा तो हम ये अल्टरनेटिव एजम्पशन ले लेंगे कि इस, इसको सी एफ बी टी मान लेंगे कि मान लेना नंबर नहीं मिलेगा, आपकी मर्जी, क्योंकि ये क्वेश्चन यहाँ का नहीं है, ये क्वेश्चन हर जगह है। सी एम ए में भी यही क्वेश्चन है, सी ए इंटर में भी यही क्वेश्चन था। तो भाई, और जब माफा चलता था बहुत पहले, माफा तो आपको पता नहीं होगा, ठीक है सर, तो फिर तो कुछ बचा नहीं है सर, सीधा एनपीवी निकाल लेंगे या सीधा एनपीवी निकाल लेंगे और जिसमें एनपीवी हाईएस्ट है उसको एक्सेप्ट कर लेंगे। तो दो क्वेश्चन थे आर ए डी आर। अच्छा, ये भी एक क्वेश्चन है, ये आपके मॉड्यूल में इलस्ट्रेशन नंबर सेवन है, प्लीज देख लेना। प्रोजेक्ट में कितना लग रहा है, सौ लाख, सात परसेंट है रिस्क फ्री और रिस्क प्रीमियम है सेवन परसेंट, और कहीं भी रिस्क इंडेक्स नहीं दिया है तो मान लो से, सिमिलर बिजनेस है तो सीधा फोर्टीन परसेंट से डिस्काउंटिंग कर लेना और एनपीवी निकाल लेना। हालांकि बोलता है एनपीवी निकालो based on risk free rate, बोले इस कैश फ्लो को आप एक काम करो पहले रिस्क फ्री रेट से डिस्काउंटिंग कीजिए, और फिर बोल रहा है कि आप रिस्क एडजस्टेड कुछ भी करवाता है इंस्टीट्यूट, इस कैश फ्लो को दोनों रेट से कैसे डिस्काउंटिंग कर लोगे।
क्या ये रिस्की कैश फ्लो है? सर कॉन्सेप्ट नहीं चाहिए, करना कैसे ये बताओ, करना कैसे वो मैं आपको बता दी। ओके, कन्वेंशनल टेक्निक्स में उसके बाद आता है सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच। देखिए क्या है वो एग्जाम्पल, मैंने कहा भाई मुझे एक लाख रुपए चाहिए और इस एक लाख रुपए को वैसे तो बैंक में जमा करोगे तो कौन सा रेट है, रिस्क फ्री। मैं एक तो अपनी क्लासेस में लगा सकता हूँ सी एस सी एस की, सर रिस्क तो है, रिस्क है ना, मैंने कब मना किया, पैसा भी तो ज़्यादा आ रहा ना, एक लाख नब्बे हज़ार, ठीक है, एक साल के लिए रिस्क है, इसलिए डिस्काउंटिंग रेट कितना ले लिया मैंने, पंद्रह परसेंट। दूसरा मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी में लगा दूं, अगर मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में लगा रहा हूं तो पैसा नो डाउट कम आएगा और कैश फ्लो कितना आ रहा है, एक लाख बारह हजार। अब सवाल ये है इसको डिस्काउंटिंग किससे कर रहा हूं सर, ये तो रिस्क फ्री है ना, इसको आठ परसेंट। क्या मैं सर्टेनिटी इक्विवेलेंट कर सकता हूं? सर्टेनिटी मतलब पक्का पक्का, क्या ये पक्का पक्का आएगा? हाँ सर। क्या ये पक्का पक्का आएगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। क्या मैं सर्टेनिटी जो पक्का पक्का आएगा इक्विवेलेंट कर सकता हूं क्या? काश कोई मुझे बता दे इधर से कुछ ऐसा करके बता दे कि इधर भी बोल दे कि पक्का पक्का आएगा, इक्विवेलेंट करने की कोशिश कर रहा हूं सर। इसके ये जो कैश फ्लो दिख रहा है ना, सॉरी ये जो कैश फ्लो दिख रहा है ना, इसमें जो सर्टेनिटी है इसमें भी उसके इक्विवेलेंट करना चाहता हूं, और फिर जब इसकी सर्टेनिटी हो जाएगी कि पक्का पक्का इतना आएगा, उसको मैं रिस्क फ्री रेट से डिस्काउंटिंग कर दूंगा। तो ये जो सर्टेनिटी फैक्टर है वो दिया रहेगा। It means क्या कहना चाहता है कि देखो भाई एक्सपेक्टेड है कि एक लाख नब्बे हजार आएगा, पर ये तो पक्का है एक लाख नब्बे हजार नहीं भी आया पर अस्सी परसेंट तो पक्का पक्का आएगा, one lakh fifty two thousand आएगा। अब ये पक्का हुआ, अब इसको मैं आठ परसेंट से डिस्काउंटिंग कर सकता हूँ। सर ये तो यार दिक्कत वाली बात, ये कहाँ से आएगा बेटे, ये दिया रहेगा क्वेश्चन में, इसमें बहुत ज्यादा चर्चा मैं रिवीजन में नहीं कर सकता, बस कुछ करना नहीं है। आपको जो एक्सपेक्टेड कैश फ्लो दिया होगा उसको सीई से मल्टीप्लाई करना, सीई मतलब सर्टेनिटी इक्विवेलेंट, और डिस्काउंटिंग किससे करना है, रिस्क फ्री रेट से डिस्काउंटिंग कर लेना है, बस बात खत्म हो जाएगी। ओके, मैंने एग्जाम्पल भी करवाया था, इसमें एग्जाम्पल भी चेक कर लेते हैं। प्रोजेक्ट में पैसा कितना लग रहा है सर, एक लाख बीस हजार, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो दिया है, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट दिया है, रिस्क फ्री रेट दिया, तो एक्सपेक्टेड कैश फ्लो को सर्टेनिटी इक्विवेलेंट से मल्टीप्लाई करूंगा तो सर ये रिस्क फ्री आ जाएगा, उसको रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग करूंगा और ये क्या जाएगा, एनपी। ठीक है।
इसको तो मैंने होमवर्क दे दिया था, बस ये वाला पॉइंट ना बच्चों को दिक्कत हो रही थी। दिक्कत बस इतनी थी, अगर इन दोनों को देखो तो सर्टिनिटी किसमें कम है सर? इसमें कम है, इस प्रोजेक्ट, इस प्रोजेक्ट, इसमें सर्टिनिटी कम है सर, इसमें कम है ना यार, जिसमें सीई कम, ये तो दिख रहा है, सर्टिनिटी कम है मतलब रिस्क ज्यादा हुआ। हाँ सर, मतलब ये ज्यादा रिस्की है। यस, अगर रिस्क ज्यादा है और मान लो मैं R A D R use करता तो किसको ज्यादा रेट से डिस्काउंटिंग करता सर? इसी को, इसी को ज्यादा रेट से डिस्काउंटिंग, रिस्क ज्यादा तो रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न भी हमारी ज्यादा चाहिए। यस, तो वही पूछा है, अगर हम R A D R use करते तो कौन से वाले प्रोजेक्ट को हायर डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग करते? आंसर आता प्रोजेक्ट एम। ओके सर, तो प्लीज ये क्वेश्चन आपको देखना पड़ेगा। और सर इस क्वेश्चन में तो कुछ खास बात थी ही नहीं, ठीक है, हालांकि इलस्ट्रेशन नंबर एट है सर, पिछला वाला भी है काम का है कि यस टी वाई के फोर्टीन, टी वाई के फोर्टीन। ओके सर, अब आया अदर टेक्निक्स, और अदर टेक्निक्स में हमारे पास है sensitivity analysis, scenario analysis, simulation और डिसीजन ट्री। सिमुलेशन में कुछ नहीं, इसमें टाइम लगेगा आपको, मतलब जो टाइम लगना है वो किस में लगना है, सेंसिटिविटी एनालिसिस। इसके बड़े सारे क्वेश्चन डाल रखे हैं और मेरा अनुमान ये है कि सेंसिटिविटी एनालिसिस से एक क्वेश्चन पूछने वाला है, हो सकता है, एक ये भी मेरी गेसिंग है, क्योंकि सेंसिटिविटी एनालिसिस के इतने सारे क्वेश्चंस दिया है भाई, बनता है पूछने का। सर एक वाटर ब्रेक ले ले क्या? यस। आज की क्लास कहाँ तक होगी? आज की क्लास सेंसिटिविटी एनालिसिस तक होगी, और जितना टाइम, टाइम आज मैंने कहा ना चार घंटे से कम में हो जाएगा, ठीक है, चिंता वाली बात नहीं। ओके सर, एक वाटर ब्रेक है मेरे लिए। चलो जी, बात करें sensitivity analysis. Yes sir. Sir है क्या सेंसिटिविटी एनालिसिस? सुना, सुनो के ध्यान से सुनना मेरी बात। हम किसी प्रोजेक्ट को करते हैं, ठीक है, आ, प्रोजेक्ट करने से पहले एनपीवी निकलते, अगर एनपीवी पॉजिटिव आया तो एक्सेप्ट, एनपीवी नेगेटिव आया तो reject. But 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 NPV positive आया तो सर सीधा एक्सेप्ट कर ले कि रुको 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 रुको, सीधा एक्सेप्ट मत करो। एनपीवी पॉजिटिव आया ठीक है, क्या पक्का है कि जो सोचा है वही होगा? मतलब, मतलब यार हम सोच रहे हैं कि मान लो ये कैलकुलेटर बना रहे हैं और हमने जो एनपीवी निकाला, हमने ये मान के चला कि चलो यार ये हमारा पचास रुपए के हिसाब से बिक जाएगा।
पर भगवान ना करे पचास का नहीं बिका, प्राइस कम हो गया तो बुरा बुरा सोचना है। फिर वापस एनपीवी निकालो। फिर यार इस कैलकुलेटर बनाने के लिए मटेरियल लग रहा है और मटेरियल हमको ऐसा लग रहा है कि तीस रुपये लगेगा मटेरियल में, या कॉस्ट तीस रुपया लगेगा, पर भगवान ना करे तीस ना लगा, किसी वजह से मटेरियल का प्राइस बढ़ गया तो एनपीवी तो फर्क पड़ेगा। तो वही चीज हम निकालने की कोशिश कर रहे हैं। हर एक जितना भी एनपीवी निकालने के लिए जितने भी वेरिएबल्स है, जितने भी फैक्टर्स है, हर एक फैक्टर का एक टाइम पर बुरा बुरा सोच के देखेंगे, अनफेवरेबल डायरेक्शन में सोच के देखेंगे कि इसकी वजह से एनपीवी को क्या फर्क पड़ेगा, कॉस्ट की वजह से एनपीवी को क्या फर्क पड़ेगा, और फिर देखेंगे कि कौन सा सबसे ज्यादा क्रिटिकल फैक्टर है, किसकी वजह से एनपीवी को बहुत बुरा फर्क पड़ता है, और उस फैक्टर के विषय में फर्दर रिसर्च करेंगे मार्केट में। This is sensitivity analysis. एक समय पर एक फैक्टर को चेंज करना। सिनारियो एनालिसिस क्या होता है सर? इस सिनारियो एनालिसिस में हम एक साथ सारे फैक्टर्स चेंज कर, करते हैं, सिनारियो एनालिसिस। और ऐसे ही कुछ होता है सिमुलेशंस। ठीक है सर, अभी बात करें सेंसिटिविटी एनालिसिस की। यस, ये कब करते हैं सर? प्रोजेक्ट का हमने एनपीवी निकाल लिया, उसके बाद सीधा प्रोजेक्ट एक्सेप्ट नहीं करते, उसको एक्सेप्ट करने से पहले सोच कर देखते। अनफेवरेबल, अनफेवरेबल क्या हो सकता है सर? कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, हम्म, हमारा अनुमान है कि एक लाख रुपए लगेगा, पर ऐसा भी तो हो सकता है यार एक लाख से ज़्यादा लग गया तो, ठीक है। Selling price of product, cost of project, life of project, हमारा अनुमान है कि हमारा जो प्रोजेक्ट है वो पाँच साल चलेगा, चार ही साल चला तो बुरा बुरा सोचना, ठीक है सर। कॉस्ट ऑफ कैपिटल, हमको ऐसा लग रहा है कि हमें जो पैसा वो टेन परसेंट के हिसाब से मिल जाएगा, पर टेन परसेंट के हिसाब से नहीं मिला, बारह परसेंट के हिसाब से मिला तो कुछ भी हो सकता ना। ये सब कुछ करेंगे और क्या टारगेट है? क्रिटिकल फैक्टर ढूंढेंगे, कौन सा ज्यादा डेंजर है, ठीक है सर। अब सेंसिटिविटी एनालिसिस में दो अप्रोचेस होती है और हमारा आईसीएआई में दोनों ही अप्रोच है। एक शॉक देंगे और दूसरा है मार्जिन ऑफ सेफ्टी, मतलब जिसमें एनपीवी जीरो करना है। सर ये याद नहीं आ रहा है, मैं याद करवाऊंगा, इस एग्जाम्पल के थ्रू बात करेंगे सारे के सारा। सर दिख नहीं रहा है, मैनेज कर लोगे, आपकी कॉपी में लिखा हुआ। सपोज कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है एक लाख बीस हजार, सी एफ ए टी निकाला है फोर्टी फाइव थाउजेंड, लाइफ है टोटल पाँच साल और कॉस्ट ऑफ कैपिटल है टेन परसेंट। क्या आप एनपीवी निकाल सकते हो? बिल्कुल एनपीवी निकाल सकते हो। अभी भूल जाओ कुछ सेंसिटिविटी पढ़ा, एनपीवी निकाल सकते हैं फोर्टी फाइव थाउजेंड और पाँच साल का फैक्टर दस three point seven nine one. Sorry NPV किधर गया भाई? सर आपने एनपीवी निकाला ही नहीं। चलो एनपीवी आप निकाल लो, मेरे पास तो निकला नहीं है। Sir NPV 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 forty five thousand into three point seven nine one minus एक लाख बीस हज़ार। सर एनपीवी आ रहा है।
Five zero five nine, five zero five nine, यही है ना भाई, मुझसे कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा मिस्टेक। हाँ फाइव जीरो फाइव नाइन, ठीक। अब इसकी दो अप्रोच है, पहले मैंने एनपीवी निकाला, अब समझने की कोशिश करना। इसकी सेंसिटिविटी एनालिसिस में दो अप्रोच है। पहला अप्रोच ध्यान से समझना, यहाँ से सर एनपीवी कितना निकला five zero five nine five, और मैं cost of capital, cost of project में सेंसिटिविटी एनालिसिस करने की कोशिश कर रहा हूँ, ये इंपॉर्टेंट है। मैं कह रहा हूँ कि यार प्रोजेक्ट में कितना लग रहा है, एक लाख बीस हज़ार, ठीक है, अगर एक लाख बीस हज़ार लग भी रहा है तो भी तो मेरा एनपीवी पॉजिटिव है पचास हज़ार पाँच सौ पंचानवे, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैंने कहा यार प्रोजेक्ट में अगर पैसा एक लाख बीस हज़ार लग रहा है, दिक्कत नहीं है, एक लाख तीस हज़ार भी लगेगा तो चल जाएगा, तो भी एनपीवी पॉजिटिव, तो भी हम प्रोजेक्ट कर लेंगे। सर एक लाख चालीस हज़ार लगेगा तो भी चल जाएगा। तो मैक्सिमम, मैक्सिमम कितने तक एक्सेप्टेबल है? एनपीवी जीरो तक, एनपीवी नेगेटिव नहीं आना चाहिए। मैं क्या कहना चाहता हूं, प्रोजेक्ट में हम मैक्सिमम कितना पैसा अगर बढ़ेगा, बुरा भी हो तो मैक्सिमम कितना बुरा हम एक्सेप्ट करने को तैयार हैं। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में मैक्सिमम कितना लगा है कि एनपीवी जीरो हो पर नेगेटिव नहीं होना चाहिए, जीरो तक एक्सेप्टेबल है। तो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट को क्या मानेंगे, जिसका स-, निकालना है उसको एक्स मान के करते हैं हम। तो मैंने कहा forty five thousand, suppose cost of capital में हमारा एक्स लगता है और एनपीवी जीरो भी एक्सेप्टेबल है, तो क्या कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट निकल सकता है मैक्सिमम? यस सर, हम प्रोजेक्ट में पैसा लगा सकते एक लाख सत्तर हजार पाँच सौ पंचानवे मैक्सिमम, अगर उससे ज्यादा जाएगा तो हम रिजेक्ट कर देंगे। कितना परसेंटेज हम एक्सेप्टेबल है और वो हमने निकाला। वैसे तो एक लाख बीस हजार लग रहा है, पर एक लाख सत्तर हजार पाँच सौ पंचानवे भी लगेगा तो चल जाएगा, तो चल जाएगा वाली बात है। तो सर फोर्टी परसेंटेज निकाल रहा है, sir forty two point one six percent तक हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अगर बढ़ता है तो बढ़ जाए, दस परसेंट पे भी समस्या नहीं है, ट्वेंटी पे भी नहीं है, थर्टी पे भी नहीं है, फोर्टी टू पॉइंट वन six तक कोई समस्या नहीं है, तो भी हम प्रोजेक्ट एक्सेप्ट कर लेंगे। This is sensitivity in cost of project. ठीक है, मतलब सर जिसके विषय में निकालना है, जिसका हमें सेंसिटिविटी निकालना है, उसको एक्स लेकर हम एनपीवी जीरो करने की कोशिश करेंगे। यस, ठीक है।
हालांकि इसका फॉर्मूले से कर सकते हैं। फॉर्मूला क्या, सेंसिटिविटी किस में निकालना सर, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में, तो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट नीचे लिख लीजिए और एनपीवी ऊपर लिख लीजिए। सर वही तो किया आपने, एनपीवी ऊपर लिखना और जिसका निकालना उसको आपने नीचे लिख दिया, और कुछ नहीं। ऐसे भी कर सकते अगर करना हो तो, हालांकि ये सबसे ज्यादा सही। परसेंटेज कितना आएगा, परसेंटेज उतना ही आएगा 42.16%। ठीक है, ये मैं पहली अप्रोच समझा रहा हूं जिसको मैं मार्जिन ऑफ सेफ्टी बोल दूंगा या जिसको मैं बोलूंगा जिसपे एनपीवी जीरो करना है। ओके, ऐसे ही किसका, सीएफएटी। तो सीएफएटी मतलब सीएफएटी कितना आ रहा है अभी, 45,000, तो भी एनपीवी पॉजिटिव है। अगर कम आया तो, तो मैं कितना कम चल सकता है, उससे कम नहीं चलेगा, तो उसको एक्स ले लेते हैं सर, और वो भी किया मैंने। मतलब इसको हमने क्या, क्या ले लिया, एक्स। बाकी एक समय पर एक ही फैक्टर चेंज करना है, तो सर इसके हिसाब से कितना हमारा चल जाएगा, 31654। अगर सीएफएटी हर साल का 31654 कम भी हो जाता है ना, इतना भी हो जाता तो भी चलेगा, पर इससे कम मत होने देना। मतलब सर उसमें चेंज किया जा सकता है कि यस, it means कम भी आएगा, 29.66% तक एक्सेप्टेबल है, उससे ज्यादा आएगा मत करना। अब सोच के बताना कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में कितने परसेंटेज तक चलेगा, 42% तक हम बढ़ा सकते हैं, पर इसको ज्यादा छुओगे ना तो बर्बाद हो जाओगे। It means ये जो सी एफ ए टी है ये 29.66% से ज्यादा चेंज मत करना, अगर इससे ज्यादा चेंज हुआ भैया तो हाथ जोड़ देना प्रोजेक्ट। It means sir दोनों का अगर कंपैरिजन करूं तो क्रिटिकल फैक्टर कौन सा दिखाई दे रहा है, सोच समझ के बोलना। Critical factor sir, critical factor यही हुआ, उसमें तो ज्यादा चेंज हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, इसमें नहीं कर सकते, इसमें करोगे तो खत्म। ओके, हालांकि इसका भी फॉर्मूला ऐसे करना है, जीरो लेके, या फिर किसका निकालना, सी एफ ए टी, तो यहां लिखना present value of C F A T, जिसका निकालना है उसका प्रेजेंट वैल्यू टोटल यहां लिखना है, और ऊपर तो एनपीवी। और ऐसे भी आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं, 29.66% मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में काम आ सकता है। ठीक है, ऐसे ही किसका निकालना है सर, लाइफ। लाइफ कितने साल है, 5 साल। कम चल, कम आया तो 4 साल आया तो 4 साल आया तो it means life कितनी हो, कम हो तो चलेगी, 5 साल में तो एनपीवी पॉजिटिव है, कम भी हो तो चलेगी, पर but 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 NPV zero आना चाहिए। एनपीवी जीरो लाने के लिए कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या करेंगे, कॉस्ट ऑफ कैपिटल नहीं, लाइफ लाइफ लाइफ। तो सर ऐसे करते हैं, दो तरीके मैंने बताया था आपको।
कि सर पहले लाइफ ले लेते हैं चार साल और भगवान से प्रार्थना करेंगे कि एनपीवी क्या आ जाए जीरो, पॉजिटिव है। फिर मैंने कहा चलो यार तीन साल ले लेते, मान लो तीन साल लाइफ चलेगी, तो उस पर एनपीवी नेगेटिव आया, एक में पॉजिटिव आया एक में नेगेटिव आया। फिर उसका हम क्या कर लेंगे, इंटरपोलेशन, ये तो आता है आपको, खूब किया है, और इंटरपोलेशन करके आंसर आ गया 3.26, सिक्योरिटी वैल्यूएशन में किया है यार, और डेरिवेटिव में भी किया है 3.26 ईयर। इट मीन्स, इट मीन्स कि 3.26 ईयर का मतलब क्या समझ रहे हो कि सर प्रोजेक्ट वैसे तो पाँच साल चल रहा है पर 3.26 ईयर चलेगा तो भी चल जाएगा, उससे ज़्यादा है तो बहुत अच्छी बात, पर अगर उससे कम आएगा ना, उससे पीरियड ईयर, अगर मशीन हमारी 3.5 ईयर ना चल के 3.26 ईयर चली तो भी चलेगा, पर उससे कम चलेगी तो खतरनाक हो सकता। तो जाओ रिसर्च कीजिए कि लाइफ जो है, और भी पता कीजिए कि चलेगी कि नहीं चलेगी 3.26 ईयर्स। ओके, और फिर इसका परसेंटेज निकालेंगे। अच्छा 3.26 ईयर है क्या? सर 3.26 ईयर मालूम है एक्चुअल में क्या है कि यार इस पर this is discounted pay back period, कि डिस्काउंटेड पे बैक पीरियड याद होगा आपको, अगर नहीं है याद तो ऐसे कर लेना। डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड का मतलब क्या होता है कि सर इतने पीरियड पर मशीन में हमने जितना पैसा लगाया वो सबकी सब रिकवर हो जाएगा। मैंने ऐसे भी करवाया था और इसका भी आंसर आया था 3.26। आप ऐसे कर लीजिए या ऐसे कर लीजिए। तो पाँच से कितना परसेंटेज कम किया जा सकता है वो परसेंटेज निकाल रहा हूं, परसेंटेज आया 34.8%। तो अभी तक मैंने सेंसिटिविटी कितने चीजों में निकाल लिया सर? आपने निकाल लिया कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में, आपने निकाल लिया सीएफएटी में, आपने निकाल लिया लाइफ में। अब किस में निकाल रहा हूं sir? Cost of capital. Cost of capital अभी कितना है? टेन परसेंट, ठीक है। टेन परसेंट पे क्या पॉजिटिव है? यस। आखिर क्या ऐसा कॉस्ट ऑफ कैपिटल बढ़ेगा तो चलेगा, चल जाएगा। मैक्सिमम कितना रखे कॉस्ट ऑफ कैपिटल, अगर बढ़ेगा तो बढ़ जाए, पर मैक्सिमम कितना बढ़े कि एनपीवी जीरो हो जाए, नेगेटिव नहीं आना चाहिए। मालूम है इसको क्या बोलते हैं? आईआरआर। अच्छा सर, तो अब मैं वही काम करने जा रहा हूं। मैं रेट अभी कितना था? टेन परसेंट, और टेन परसेंट पे एनपीवी पॉजिटिव था, यस टेन परसेंट पे पॉजिटिव। तो मैंने दूसरा वाला रेट लिया ट्वेंटी परसेंट, उस पर भी पॉजिटिव है, फिर ट्वेंटी फाइव परसेंट लिया, उस पर भी पॉजिटिव है, और फिर ट्वेंटी एट परसेंट ले लिया। तो मैंने कहा यार ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी एट के बीच में एनपीवी जीरो आ जाएगा। इंटरपोलेशन किया तो ये आ गया twenty five point four three percent, ठीक है। इट मीन्स अभी कितना है? दस। मैक्सिमम कितना एक्सेप्टेबल है? Twenty five point four three percentage. उसका मैंने परसेंटेज निकाला तो वन फिफ्टी फोर परसेंट तक चेंज किया जा सकता है कॉस्ट ऑफ कैपिटल।
तो इन चारों का मैंने सेंसिटिविटी एनालिसिस किया और करने से पता लगा कि सबसे कम किसमें चेंज पॉस एक्सेप्ट कर सकते हैं, सबसे कम। तो सबसे कम इसको ज़्यादा छू नहीं सकते, इसको ज़्यादा छुओगे तो इसको और इसमें अगर और, ये डेंजर दिख रहा है ना आपको, यस सर, इतना परसेंटेज, इससे ज़्यादा परसेंटेज एक्सेप्टेबल नहीं है, तो ये है क्रिटिकल फैक्टर CFAT। और ये निकाल के करोगे क्या सर? ये निकाल कर हम क्या करेंगे, हम पता लगाएँगे कि घूमिए मार्केट में, रिसर्च कीजिए कि जो आप प्रोडक्ट बनाने वाले हो वो उतना ही का बिकेगा कि नहीं बिकेगा, पैसा आएगा कि नहीं आएगा। तो ये क्रिटिकल फैक्टर है। एनपीवी पॉजिटिव बहुत अच्छी बात है, पर रुक जाओ, इसके विषय में पहले थोड़ा सोच, ठीक। इसमें ज़्यादा चेंज नहीं किया जा सकता, this is critical factor. तो ये एक अप्रोच है जिसमें एनपीवी आपको जीरो रखना है, या फिर इसको आप मार्जिन ऑफ सेफ्टी भी बोलते हैं, margin of safety break even भी बोल सकते हो, ब्रेक इवन, ब्रेक इवन, हाँ सर ब्रेक इवन आता है हमको। दूसरा अप्रोच और होता है, अच्छा दूसरा अप्रोच क्या होता है? दूसरा अप्रोच ये होता है कि चलो ना यार एक परसेंटेज ले लेते और उस परसेंटेज से सौंप देते हैं, मतलब, मतलब कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट कितना, 1,20,000, चलो बुरा सोचते हैं, मान लो ये 20% से बढ़ गया तो, तो एनपीवी पे कितना फर्क पड़ेगा। सीएफएटी, सीएफएटी में बुरा सोचो, मान लो ये 20% से कम हो गया तो, लाइफ, लाइफ का बुरा सोचो सर, मान लो ये 20% से कम हो गया तो, सीओसी, सीओसी सर मान लो ये सीओसी 10% से बढ़ गया तो, ये भी एक अप्रोच होता है जिसमें आप एक पर्टिकुलर एक सर्टेन परसेंटेज से सौंप देते हो हर एक फैक्टर को, ठीक है। It means पहला, अगर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट 20% से बढ़ गया तो बताओ एनपीवी क्या होगा। तो वही किया मैंने, अब मैंने यहाँ कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट को 20% से बढ़ा दिया, पहले 1,20,000 था, फिर मैंने 20% से बढ़ा दिया तो सर एनपीवी डाउन हो गया। तो बताओ एनपीवी कितने परसेंटेज से डाउन हो गया? पहले ये था एनपीवी, अब ये हो गया, तो बताओ एनपीवी 47.44% से डाउन हो गया। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट को 20% से बढ़ाने से एनपीवी डाउन हो गया 47। ऐसे ही सब चीज को बढ़ाया तो सीएफएटी 20% से डाउन हो गया, तो फिर मैंने एनपीवी निकाला और फिर परसेंट सर एनपीवी ये आ गया, तो देखा एनपीवी पे कितना फर्क पड़ा सर 67%। फिर cost of project, cost of life of project 20% से डाउन, 5 साल का 20% मतलब सर 4 साल, मान लो प्रोजेक्ट 4 साल ही चला तो एनपीवी में कितना फर्क पड़ेगा। फिर एनपीवी का परसेंटेज निकाला और ऐसी कॉस्ट, ये सर ये ज़्यादा इजी है।
अब दिक्कत है इसमें क्रिटिकल फैक्टर कौन सा होगा सोचना, ये दूसरा अप्रोच है, इसमें उल्टा सोचना होता है। सर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट बढ़ा तो एनपीवी गिरा, कितने से, कितने परसेंटेज से? सर 47 से, ठीक है। और यहाँ भी एनपीवी गिरा 67 से, यहाँ भी एनपीवी गिरा 55 से, यहाँ भी एनपीवी गिरा 60। सबसे ज्यादा एनपीवी स्पीड से, एक फैक्टर चेंज होने से एनपीवी स्पीड से डाउन होता है। किसमें डाउन होता है सर? इन सब में डाउन नहीं होता है, इसमें डाउन होता है। ये क्रिटिकल है क्योंकि इसमें थोड़ा सा छूते हो ये एकदम से गिरता है। ये एक अप्रोच है। सर एग्जाम में कैसे? एग्जाम में देगा भाई, देगा कि कौन से अप्रोच से करना है। और सर एग्जाम में कुछ नहीं दिया तो आप किसी भी अप्रोच से कर सकते हो, हालाँकि आपके पास दोनों अप्रोच है, दोनों में से किसी भी अप्रोच से कर सकते हो, ठीक है। बाकी मुझे पूरी उम्मीद है कि एग्जाम में देगा। <coughs> ओके सर, तो देखें क्वेश्चन। ओके, ये कहानी लिखवा रखा हूँ, मेरे ख्याल से ये पढ़ लोगे आप। ये वाला क्वेश्चन जो मैं एग्जाम्पल के तौर पे करवा दिया था। और सर यहाँ कौन सी अप्रोच से करना, आप किसी भी अप्रोच से कर सकते हो, पर मैंने यहाँ फर्स्ट लिखा है, फर्स्ट अप्रोच, ठीक है। बाकी ऐसा कुछ नहीं है, आप किसी भी अप्रोच से कर सकते हो, ठीक है सर। तो मेरे ख्याल से सर यहाँ शॉक देके करेंगे कि हाँ, क्योंकि 10% से 11% दिया है ना यार फैक्टर, तो आप ऐसे भी कर सकते हो। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट 10%, तो मैंने यहाँ कौन सी अप्रोच से किया, शॉक वाली अप्रोच से किया, दस दस परसेंट का शॉक दे दिया, कर सकते हो, ठीक। फिर सर ये 4 साल का कैसे करोगे? वैसे लाइफ ऑफ प्रोजेक्ट का पूछा नहीं उसने, तो 3 चीज पूछा, initial project cost, cash inflow और कॉस्ट ऑफ कैपिटल, ठीक है। इसको 10% से बढ़ा दीजिएगा, इसको 10% से कम कर दीजिएगा और इसको 10% से बढ़ा के 11% कर दीजिएगा, ठीक है सर, चल जाएगा। ओके, टी वाई के 9, ये वाला क्वेश्चन अच्छा है भाई, ये वाला क्वेश्चन अच्छा है, इसमें समझना पड़ेगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तैयार हो? ये क्वेश्चन बेस है हमारी बुक में, क्वेश्चन नंबर 32 पढ़ रहा हूं मैं क्वेश्चन को। लिखा हुआ X Y Z limited project है और इनिशियल कॉस्ट कितना है सर, 10 लाख रुपए लग रहा है, सेलिंग प्राइस है 60 और 20 कॉस्ट, तो कंट्रीब्यूशन कितना हो गया 20 रुपए। और यूनिट्स है 20,000 यूनिट्स, 30,000 यूनिट्स और 30,000। पहले साल 20,000 यूनिट्स, फिर 30,000 यूनिट्स और फिर 30,000 यूनिट्स। और डिस्काउंटिंग किससे करना है, 10% से, और आपको निकालना है सेंसिटिविटी किस किस में, सेलिंग प्राइस में, यूनिट कॉस्ट में, सेल्स वॉल्यूम में, वॉल्यूम मतलब number of units, initial outlay और प्रोजेक्ट के लाइफ में। टैक्सेशन को इग्नोर करना है। ओके, हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, पर सवाल है कि कौन से अप्रोच से करें। किसी भी अप्रोच से कर सकते हैं, आपके पास दोनों ही अप्रोच। तो सर आप प्लीज़ आप दोनों ही अप्रोच से करवा दोगे कि हाँ मैं दोनों अप्रोच से करवा देता हूँ, एक रिवीजन टाइप का भी हो जाएगा आपका, वही तो चल रहा है सर। तो पहले क्या निकालेंगे, एनपीवी। तो एनपीवी कैसे निकालेंगे सर, बीस हज़ार इंटू बीस, तीस हज़ार इंटू बीस और तीस हज़ार इंटू बीस, ये आएगा कैश इनफ्लो फर्स्ट ईयर का, सेकंड ईयर का, थर्ड ईयर का, उसका प्रेजेंट वैल्यू करेंगे किससे, दस परसेंट से माइनस दस लाख करेंगे। यस कर लीजिए। मैंने एक ट्रिक किया, ट्रिक यूज किया, ट्रिक यूज क्यों किया वो आपको बाद में समझ में। मैंने कहा यार बीस हज़ार इंटू बीस, तीस हज़ार इंटू बीस और तीस हज़ार इंटू बीस और डिवाइड तो आपको दस परसेंट से डिस्काउंटिंग करना, तो और माइनस दस लाख। तो मैंने ना सबका कॉमन कितना है सर, बीस बीस रुपए कॉमन है, तो इस बीस को इधर लिख दिया, लिख सकते हैं, है ना। और फिर बीस हज़ार डिवाइडेड बाय वन पॉइंट जीरो, तीस हज़ार डिवाइडेड बाय वन पॉइंट जीरो और तीस हज़ार डिवाइडेड बाय वन पॉइंट वन जीरो कर दिया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, माइनस एक लाख। ओके, तो सर एनपीवी आ गया, यस एनपीवी आ गया थ्री वन जीरो, मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है, एनपीवी आ गया sir three one zero two nine three. ठीक है सर, यहाँ तक कोई दिक्कत है कि यहाँ तक कोई। अब मैं क्या करूँगा, हर एक फैक्टर को सेंसिटिविटी निकालूंगा, दोनों ही अप्रोच से निकालूंगा, एक शॉक वाला अप्रोच और एक मार्जिन ऑफ सेफ्टी। सबसे पहले सेंसिटिविटी किसमें निकालना सर, सेलिंग प्राइस में निकालना। तो सर सेलिंग प्राइस को एक्स मान लेंगे, एक ये तरीका हो गया। सबसे पहले सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस को डाउन करते हैं सर, कितने परसेंटेज का शॉक दोगे, दस परसेंट। अगर ये सिक्सटी से दस परसेंट करो कम, सिक्सटी माइनस दस परसेंट, सर सेलिंग प्राइस अगर फिफ्टी फोर हो जाए तो बताओ एनपीवी कितना आएगा। अब ध्यान से देखना, अगर सेलिंग प्राइस में मैं छः रुपये कम कर रहा हूँ तो क्या कंट्रीब्यूशन में भी ऑटोमेटिक छः रुपये कम हो जाएगा? हाँ सर, मतलब बीस माइनस छः, सर यहाँ फोर्टीन हो जाएगा। चाहो तो करके देख लो, फिफ्टी फोर माइनस चालीस, चालीस में चेंज मत कर देना, एक समय पे एक ही फैक्टर, फिफ्टी फोर माइनस चालीस, हाँ सर फोर्टीन रुपीस, और फोर्टीन इंटू ये कर लेना number of units, fourteen into number of units minus दस लाख, एनपीवी आ जाएगा। शॉर्टकट बता रहा हूँ सर, इसका मतलब क्योंकि एक समय पर एक ही फैक्टर चेंज हो रहा है, इसका मतलब ये हो गया <clears throat> कि जितने रुपए से सेलिंग प्राइस कम होगा उतने ही रुपए से कंट्रीब्यूशन कम होगा। हाँ जी ठीक है सर, तो मैंने उस हिसाब से फिर एनपीवी निकाला जो कि आ गया माइनस में। एनपीवी पे बहुत जबरदस्त फर्क पड़ गया। पहले एनपीवी था पॉजिटिव, कितना three one zero two nine three, अब हो गया नेगेटिव। तो बताओ एनपीवी पे, यह है पहले का एनपीवी, तो सर एनपीवी गिरेगा और one twenty six point six eight percent से डाउन हो जाएगा। ये एक अप्रोच है। और सर दूसरी अप्रोच, यह है दूसरी अप्रोच जिसमें एनपीवी हमको, हमको क्या करना है, जीरो। तो ध्यान से समझना, अब जीरो कैसे करें सर? माइनस दस लाख इज इक्वल टू यहाँ जीरो, इस इक्वेशन की मैं बात कर रहा हूँ। और सर हम यहाँ क्या कर ले, सेलिंग प्राइस को एक्स ले लें और कॉस्ट को चालीस ले लें, ऐसा कर सकते हैं, ऐसा कर लो। या तो फिर आप क्या करो, कंट्रीब्यूशन को ही एक्स ले लो ना यार, तो भी चलेगा। जिनको ज्यादा लंबा जाना है वो एक्स माइनस फोर्टी करके मल्टीप्लाई आंसर निकाल लो, एक्स का वैल्यू निकाल लीजिए। पर मैं कहता हूँ मैं कंट्रीब्यूशन को एक्स, मैं कंट्रीब्यूशन निकालता हूँ कि कंट्रीब्यूशन मैक्सिमम कितना हो करे, मतलब मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन अभी कितना है बीस, डाउन हो सकता कंट्रीब्यूशन, पर कितना डाउन कर सकते वही मैं निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। और मैंने कंट्रीब्यूशन को एक्स लिया और यूनिट तो हमको पता माइनस दस लाख, तो ये जीरो, तो एक्स का वैल्यू आ गया फिफ्टीन पॉइंट टू सिक्स। इसका मतलब कंट्रीब्यूशन पहले कितना था बीस, अभी है फिफ्टीन पॉइंट टू सिक्स, तो कंट्रीब्यूशन कम किया जा सकता है फोर पॉइंट सेवन फोर। तो कंट्रीब्यूशन थोड़ी निकालना हमको, तो सेलिंग प्राइस में फिर से बोल रहा हूँ, जितने रुपए से सेलिंग प्राइस कम होगा उतने रुपए से कंट्रीब्यूशन कम किया जा सकता है। या दूसरी लैंग्वेज में जितने रुपए से कंट्रीब्यूशन कम होगा उतने ही रुपए मैक्सिमम सेलिंग प्राइस में चेंज किया जा सकता है। सर समझ में नहीं आया, समझ में नहीं आया तो भाई सीधी सी बात है, इसको भूल जाओ, एक्स माइनस फोर्टी ले लेना और आंसर निकालोगे तो सेलिंग प्राइस निकाला जाएगा। ठीक है, तो सर कितने रुपए से सेलिंग प्राइस कम किया जा सकता है? Four point seven four percent rupees. अब पहले का सेलिंग प्राइस कितना? साठ इंटू हंड्रेड, तो सेलिंग प्राइस का सेंसिटिविटी इस अप्रोच से कितना आया? Seven point nine percent. दोनों अप्रोच से क्रिटिकल फैक्टर में समझा चुका हूं। आगे चले, सेलिंग प्राइस के बाद क्या है सर? यूनिट कॉस्ट। ओहो, यूनिट कॉस्ट भी वैसे ही है भाई, यूनिट कॉस्ट भी कितना, अब यहाँ यूनिट कॉस्ट, अब यहाँ क्या करना पड़ेगा मालूम है सर? यहाँ अब हमको ये साठ ही लिखना पड़ेगा और यहाँ माइनस एक्स करना पड़ेगा। अल्टीमेटली कंट्रीब्यूशन ही तो करना है बस। कंट्रीब्यूशन कितना आया था सर? कंट्रीब्यूशन हमारा आया था फोर पॉइंट सेवन फोर। मतलब सर अगर थोड़ा सा दिमाग चलाना यार प्लीज, अगर आप सीधी बात बोलूं कि यार इसका मतलब यार कॉन्ट्रीब्यूशन यूनिट कॉस्ट को बढ़ाया जा सकता है मैक्सिमम कितने से? फोर पॉइंट सेवन फोर। अगर गहराई से सोचोगे तो समझ में आ जाए। तो सर मैंने दोनों अप्रोच से किया है, ठीक है। पहला अप्रोच में, अच्छा ये तो सेल्स वॉल्यूम हो गया क्या, मैं यूनिट कॉस्ट की बात कर रहा हूँ, यूनिट कॉस्ट कहाँ निकला? कहीं ना कहीं तो निकला, यूनिट कॉस्ट ये निकला हुआ। तो पहले अप्रोच में, पहले अप्रोच में सर यूनिट कॉस्ट को आपने दस परसेंट से बढ़ा दिया, कितना आ गया? फोर्टी फोर। और फोर्टी फोर के हिसाब से आपने एनपीवी निकाला ये, और एनपीवी पहले ये था अभी ये है, तो एनपीवी में कितना परसेंटेज का चेंज हो सकता है? Eighty four point four.
दूसरी अप्रोच, भाई उतने ही रुपए से यूनिट कॉस्ट बढ़ा सकते हो मैक्सिमम, और यूनिट कॉस्ट कितना है चालीस, तो आ गया eleven point eight five percent. मेरे ख्याल से ये शॉर्टकट आपको समझ में नहीं भी आ रहा है, दिक्कत वाली बात नहीं, आप एक्स लेकर कर लेना, ठीक है। ओके, अब बात किसकी है सर, यूनिट कॉस्ट आपने निकाल लिया, सेंसिटिविटी इन यूनिट कॉस्ट भी निकल गया आपका, it mean sales price हो गया, यूनिट कॉस्ट हो गया। अब बात है सबसे मुद्दे की बात है सेल्स वॉल्यूम, इसमें बच्चों को बहुत दिक्कत हो रही है। सेल्स वॉल्यूम मतलब नंबर ऑफ यूनिट्स, पहली अप्रोच है दस परसेंट से डाउन कर दो, मतलब पहले साल बीस हजार है तो उसको अठारह हजार कर लो, तीस हजार है तो उसको सत्ताईस हजार कर लीजिए, और ये तीस हजार है तो उसको सत्ताईस हजार कर दीजिए, और एनपी भी निकाल लीजिए, वो हम निकाल लेंगे, उसका दिक्कत नहीं। अठारह हजार, सत्ताईस हजार, सत्ताईस, उस हिसाब से हमने एनपीवी निकाला तो ये आ गया। मेरे ख्याल से इतना तो कर ही सकते हो, पहले भी आप ही ने किया है, और पहले एनपीवी ये था, अब ये है, और पहले का एनपीवी तो forty two point two two percent से सौ किया था आपने, कितने परसेंट का, दस परसेंट का। दूसरा अप्रोच ध्यान से समझना, मैंने मारा शॉर्टकट, अब देखो शॉर्टकट कैसे मारा मारा है, बिल्कुल ध्यान से समझना, प्लीज प्लीज प्लीज, ये शॉर्टकट है, शॉर्टकट बहुत काम आने वाला है आपको। मैंने कहा यार ये है बीस, ये है नंबर ऑफ यूनिट्स टोटल में, टोटल में नंबर ऑफ यूनिट्स माइनस दस लाख, तो ये एनपीवी आया। मैं कहता हूं यार ये टोटल यूनिट्स को सर <clears throat> जो सेल्स वॉल्यूम है वो ईयर वाइज सेंसिटिविटी निकालना कि टोटल में, टोटल में भैया ईयर वाइज के चक्कर में मत पड़ना। सर ईयर वाइज पूछेगा तो आप लोगों ने ना जाने क्या क्या क्वेश्चन पूछे मुझसे, मैं क्यों ना इसको एक्स ले लूं टोटल में, भाई यही तो निकालना है, क्यों ना इसी को एक्स ले लूं, आना यार बीस into x number of units कितना कम से कम हो तो भी चलेगा, पर यहां जीरो होना चाहिए, तो मैंने वही किया, बीस इंटू एक्स माइनस दस लाख जीरो, उससे नंबर ऑफ यूनिट्स आ गया पचास हजार। पहले नंबर ऑफ यूनिट्स कितना था उसका प्रेजेंट वैल्यू सर ये माइनस पचास हजार डिवाइडेड बाय पहले का into hundred twenty three point six eight. बहुत सारे बच्चे मेरे ये ट्रिक से खुश नहीं थे, तो बोलते नहीं सर आप इंडिविजुअल यूनिट्स को एक्स मान लीजिए। ठीक है भैया यूनिट्स को एक्स मान लो। सर जब यूनिट्स का निकालना तो यूनिट्स को एक्स मानोगे तो ध्यान से देखना, मैं वही कर रहा हूं ट्वेंटी। अब यहां जो यूनिट्स है ना इसको एक्स मानने के लिए बोल रहा है, भाई इसको एक्स नहीं मान सकते क्योंकि रेशियो अलग अलग है, यहाँ बीस हजार, यहाँ तीस हजार है, यहाँ तीस हजार है, दूसरा अल्टरनेटिव। तो इसको मैंने टू एक्स माना, इसको थ्री एक्स माना, इसको थ्री एक्स माना, ठीक वैसा मानना पड़ेगा। ये बच्चों ने मुझे परेशान किया था, बोले नहीं सर हमको ये जो आपने निकाला है ना कितना twenty three point six eight percent, इसका अल्टरनेटिव बता दो। चलो अल्टरनेटिव बता दिया मैंने।
तो मैंने इसको टू एक्स माना, इसको थ्री एक्स, इसको, और इससे फिर मैंने सॉल्व किया तो नंबर ऑफ यूनिट्स कितना आया सर? नंबर ऑफ यूनिट्स आया सेवन सिक्स थ्री वन, ये एक्स का आया। तो टोटल यूनिट्स टू से मल्टीप्लाई कर दिया, इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया, इसको थ्री से मल्टी, तो टोटल यूनिट six one zero five four point seven two आया तीन साल का। और तीन साल का मिलाकर कितना? अस्सी हजार, बीस हजार, तीस हजार, तीस हजार। और फिर परसेंटेज निकाला तो twenty three point six eight आया। अगर ऐसे करने का दिल है तो ऐसे कर लो। मतलब सर सेंसिटिविटी इन वॉल्यूम हमको ऐसे टोटल में ही निकालना पड़ेगा। हाँ जी सर, अगर हमारा इंडिविजुअल हर एक साल में सेंसिटिविटी निकालना है तो बेकार की बात है, फिर भी निकालना है तो निकाल लो। यहाँ बीस है, यहाँ मैक्सिमम एक्सेप्टेबल है, यहाँ तीस है, यहाँ मैक्सिमम, यहाँ तीस, वैसे कर लो। पर ऐसे सेंस ही नहीं बनता, आपको टोटल में ही करना पड़ेगा। या तो ऐसे करो, या तो मैंने जो शॉर्टकट बताया वैसे कर लेना, ठीक है। मैंने पहले भी बोला था सेंसिटिविटी में टाइम लगेगा। ये सेल्स वॉल्यूम इंपॉर्टेंट है, बाकी तो फिर और कुछ नहीं। Sir initial outlay, initial outlay सौ दे दो सर, दस लाख है ना, चलो दस परसेंट से बढ़ाते और एनपीवी निकालते हैं। यस, एनपीवी निकाला, एनपीवी अब तो ये समझ में आ गया। और यहाँ, यहाँ शॉर्टकट मारा, शॉर्टकट मैंने बताया था sir, NPV divided by initial outlay into hundred, ठीक है। ये कौन सा अप्रोच जिसमें एनपीवी जीरो करना, आप इनिशियल आउटले को एक्स मान के भी कर सकते हो अगर करने का दिल कर। और इसके बाद क्या बचा सर, इसके बाद, इसके बाद क्या बचा है, इसके बाद sir life of project, project की लाइफ, प्रोजेक्ट के लाइफ में दिक्कत है बस एकमात्र। क्या दिक्कत, ये वाला अप्रोच मैंने डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड से किया कि यार मैक्सिमम, वैसे तो हमारा प्रोजेक्ट कितने साल चलने वाला है, तीन साल, पर 2.312 चलेगा तो मैक्सिमम कितना एक्सेप्टेबल है, 22.93% सेकंड अप्रोच से किया, एनपीवी जीरो भी आएगा तो चल जाएगा। ये वाली अप्रोच में दिक्कत हो गई थी। दिक्कत क्या हो गई थी, हर एक को हम कितने परसेंट से चेंज कर रहे थे, बोलो ना यार, दस परसेंट से। अब तीन साल को मैं माइनस कर रहा हूँ, तीन माइनस दस परसेंट कम ही तो करना पड़ेगा, तो सर टू पॉइंट सेवन ईयर्स आया। अब टू पॉइंट सेवन ईयर्स का एनपीवी कैसे निकालोगे, दिक्कत ये है। तो यार दिक्कत बस यहाँ मैं लाइफ में फंस गया, हालाँकि ऐसा क्वेश्चन है नहीं है, पर यहाँ मैं लाइफ में फंस गया था। हमें करना क्या था, हमें हर एक को थर्टी थ्री परसेंट से चेंज करना था। तो फिर लाइफ हम तीन साल को थर्टी थ्री परसेंट से चेंज करते थे, दो साल आता, पर हम फंस गए थे कि यार चलो दस परसेंट से ही। तो फिर मैंने क्या किया, मैंने कहा यार इसको thirty three point three three percent से ही डाउन करते, हम मानते कि प्रोजेक्ट दो साल है। उसके हिसाब से एनपीवी निकाला और एनपीवी में चेंज निकाल लिया।
और फिर, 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 फिर मैंने कहा 33% पे इतना चेंज होता तो 10% पे कितना चेंज होगा, यूनिटरी मेथड से सॉल्व कर लिया, क्योंकि मैं यहाँ फंस गया था। समझो, समझो ये काश आपको याद आ रहा हो वो दिन जब मैं ये करवा रहा था टॉपिक, तो मैंने क्या किया था, शॉक अप्रोच में कहाँ फंसोगे, लाइफ में। तो वैसे तो दिया रहेगा तो फंसाएगा नहीं, पर अगर आप मन से एज्यूम करोगे तो भाई लाइफ को देख के एज्यूम करना थोड़ा सा। खैर अब उतना आपको याद आ रहा है कि नहीं मैं नहीं जानता, इस पे हमारी बहुत रिसर्च हुई थी, खूब बातें हुई थी। अगर ज़्यादा दिक्कत हो तो रेगुलर लेक्चर में देख लेना, क्योंकि ऐसे तो मैं रिवीजन में आपको याद नहीं दिला सकता सारी चीज़। अ, क्वेश्चन नंबर 33, टी वाई के 11, होमवर्क दिया था आपको पर आपसे होमवर्क बना नहीं, तो फिर मैंने करवाया था इसको। यस, मैं बात किसकी कर रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर 33, देखिए एक बार। यस, हाँ, कॉस्ट ऑफ प्लांट दिया है और रिकरिंग कॉस्ट दिया और सेविंग्स दिया, ठीक है। और कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है, 9%, और आपको सेंसिटिविटी निकालना है, किसमें निकालना है, एक तो सर प्लांट वैल्यू में निकालना है और एक रनिंग कॉस्ट में निकालना और सेविंग्स में निकालना, तीन चीज़ों में सेंसिटिविटी निकालना था। तो मैंने कहा यार इसको ऐसे करना, सबसे पहले जो सेविंग्स है उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेना, परसेंटेज कितना है 9% के हिसाब से, और आपने निकाल लिया था तो ये आ गया था 22792। फिर मैंने कहा रिकरिंग कॉस्ट जो है ना उसका भी प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेना, और आपने निकाल लिया था 7878। और फिर मैंने कहा था एनपीवी निकाल लो, तो आपने एनपीवी निकाल लिया था। NPV present value of savings और present value of recurring cost minus project का कॉस्ट, तो एनपीवी आ गया था 4914। अब मैंने कहा आपको किसमें निकालना है सेंसिटिविटी, सर हमें प्रोजेक्ट की कॉस्ट में निकालना है, तो 4941 नहीं 4914 डिवाइडेड बाय प्रोजेक्ट का कॉस्ट इंटू 100। फिर मैंने कहा आप किसमें निकालना, बोले हमें रनिंग कॉस्ट में निकालना है, तो ऊपर आएगा 4914, नीचे आएगा present value of running cost. Sir हमें, अ, सेविंग्स में निकालना है, तो ऊपर आएगा 4914 डिवाइडेड बाय नीचे आ जाएगा आपका present value of savings. Shortcut है, बाकी आप एक्स लेकर कर लो, फिर एक्स लेके नहीं होगा, फिर आपको यहाँ रेशियो में लिख-, लिखना पड़ेगा एक्स, उसमें ज्यादा दिक्कत होगी। ओके सर, चलिए जी आगे। हाँ सर, सर ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34 है और मॉड्यूल में है टी वाई के ट्वेल्व, टी वाई के ट्वेल्व। क्वेश्चन अच्छा है ये भी, देखिए लिखा है the easy going company limited is considering a new project with initial investment survival. It is estimated that IRR दिया है 16%।
जनरली आईआरआर कौन सी वाली अप्रोच में काम आता है, याद करो। जिसमें एनपीवी जीरो करना है वो वाली अप्रोच में काम आता है कि शॉक वाली अप्रोच? सर जिसमें एनपीवी जीरो करना, तो यहाँ जो भी सेंसिटिविटी, क्योंकि आईआरआर दिया है तो कौन सा वाला अप्रोच लगेगा, एनपीवी जीरो वाला अप्रोच। तो आईआरआर दिया है सोलह परसेंट और लाइफ दिया है पांच साल। Financial manager has studied that project with sensitivity analysis and informed that annual fixed cost का सेंसिटिविटी निकाल कर दे दिया भाई साहब, सेंसिटिविटी, और कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सेंसिटिविटी दिया सिक्सटी परसेंट। याद करो आईआरआर क्या होता था, कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या। सर कॉस्ट ऑफ कैपिटल को दस परसेंट से बढ़ा सकते हैं, कॉस्ट ऑफ कैपिटल को दस परसेंट से बढ़ाएंगे, जो भी रेट आएगा उस पर एनपीवी जीरो हो गया और उस रेट का नाम होता है आईआरआर। सिंपल सी बात, दस परसेंट से नहीं साठ परसेंट से। बात समझ रहे हो? कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सेंसिटिविटी कितना दिया है सिक्सटी परसेंट, मतलब कॉस्ट ऑफ कैपिटल को कितने परसेंट से बढ़ाया जा सकता है, सिक्सटी परसेंट से बढ़ाया जा सकता है। और कॉस्ट आईआरआर है कितना सर, आईआरआर है सोलह परसेंट, तो सोलह परसेंट को कितने, तो मैंने कहा कि यार कॉस्ट ऑफ कैपिटल है एक्स और उसको सिक्सटी परसेंट से बढ़ा देंगे और ये है सोलह, तो मेरे ख्याल से कॉस्ट ऑफ कैपिटल निकाल सकते हो। पर बच्चों को ये पसंद नहीं आता, उनको फॉर्मूला पसंद आता है। तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सेंसिटिविटी कैसे निकालते थे याद करो, मैंने फो-, लिखवा रखा है। तो डिफरेंस डिवाइडेड बाय सीओसी है ना यार, कितने परसेंटेज से कॉस्ट ऑफ कैपिटल को बढ़ाया जा सकता ताकि एनपीवी जीरो आ जाए। और मतलब ये वाला रेट क्या है, वही वाला तो रेट है जिसपे एनपीवी जीरो आ जाता है। और ये कितना दिया, साठ परसेंट को मैंने पॉइंट सिक्स लिख दिया, आईआरआर दिया हुआ है और एक्स हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, तो फॉर्मूले से कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना आ गया टेन परसेंट अगर पूछेगा तो। अभी उसने ये जो बोला उसके हिसाब से मैंने काम कर दिया। भाई मैं बस इतना बोल रहा हूँ, सेंसिटिविटी दिया हुआ है और आईआरआर दिया है, तो इससे क्या कॉस्ट ऑफ कैपिटल निकाला जा सकता है? यस। अभी मैंने क्वेश्चन पूरा पढ़ा नहीं। सर पीवी रेशियो दे रखा है सेवेंटी परसेंट, वेरिएबल कॉस्ट है साठ परसेंट, मतलब सर ये है कंट्रीब्यूशन, तो वेरिएबल कॉस्ट कितना है थर्टी परसेंट, मतलब साठ रुपये थर्टी परसेंट के बराबर है। तो सेलिंग प्राइस निकल जाएगा साठ divided by thirty percent. Yes sir, selling price आ गया दो सौ रुपये, सेलिंग प्राइस आ गया दो सौ रुपये, वेरिएबल कॉस्ट तो साठ रुपये दिया हुआ, तो कंट्रीब्यूशन एक सौ चालीस दिख रहा है। Sir fix cost, fix cost कैसे निकालेंगे, रुक जाओ, फिक्स कॉस्ट की बात ही नहीं कर रहा हूँ, फिक्स कॉस्ट की बात नहीं। एनुअल सी एफ ए टी दिया फिफ्टी सेवन फाइव हंड्रेड। वाह अच्छा क्वेश्चन है भाई, सी एफ ए टी दिया है फिफ्टी सेवन, बोले डेप्रिसिएशन को इग्नोर कर दीजिए, ठीक है, और टैक्स को भी इग्नोर। सबसे पहले बोला initial investment of the project बताइए। दो चीजें हैं, एक है आईआरआर और एक है कॉस्ट ऑफ कैपिटल। आपके सीए इंटर का मैं थोड़ा सा आपको याद दिला दूं।
सीए इंटर में हम निकालते थे पीवीसीओ, तो जो सीएफएटी होता था ना उसको हम डिस्काउंटिंग करते थे आईआरआर से, क्योंकि आईआरआर एक ऐसा रेट है जिसपे present value of cash inflow किसके बराबर होता है, present value of cash. Sir PVCI कैसे निकालते हैं? पीवीसीआई जो निकालते हैं भाई वो तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल ही यूज करते हैं पीवीसीआई निकालने के लिए, पर अगर हम आईआरआर से डिस्काउंटिंग कर दे तो वो जो पीवीसीआई निकलता है ना वो पीवीसीओ के बराबर होता है। काश आपको सीए इंटर याद आ जाए, ठीक है। फिर मैं लंबी क्लासेस लगाता हूं तो बच्चे बोलते हैं सर लंबी क्लासेस क्यों लगा रहे हो, क्या करूं मजबूर हूं यार। तो सर हमको आईआरआर पता है क्या? यस। हमको सीएफएटी पता है कि यस। तो सर निकल गया ना, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट निकल गया, और ये कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट नहीं, हमें सीएफएटी मालूम है, हमें ये मालूम है, तो ये कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट निकल गया। और क्योंकि 10% भी मालूम हो गया हमको, तो हमारा ये भी निकल गया एनपीवी, है ना यार। ठीक है सर, मांगा नहीं है पर एनपीवी भी निकल गया। तो क्या क्या निकल गया भाई लोग? Sir cost of project initial investment तो निकल गया, एनपीवी भी निकल गया। अब बात है फिक्स कॉस्ट, निकाले फिक्स कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट का सेंसिटिविटी दिया है seven point eight four, seven point eight four one six percent, और मैंने शॉर्टकट बताया था आपको। एनपीवी कितना आया था वैसे, एनपीवी निकाला सर, एनपीवी आया है ये, अब सुनना ध्यान से, एनपीवी आया है ये। सर हमने पढ़ा था हाँ कि फिक्स कॉस्ट हम मैक्सिमम कितना बढ़ा सकते हैं सर ताकि एनपीवी जीरो हो जाए। तो सर फिक्स कॉस्ट को मैक्सिमम हम बढ़ा सकते हैं two nine seven two seven point five zero, बिल्कुल एग्री। एनुअल फिक्स कॉस्ट को, फिक्स कॉस्ट को अगर मैं कहूं मैक्सिमम कितना बढ़ाए ताकि एनपीवी जीरो आ जाए, तो सर इतना ही तो बढ़ा सकते हैं। It means, it means fix cost में कितना चेंज कर सकते हैं मैक्सिमम, इतना। ठीक है, तो सर सेंसिटिविटी हमको मालूम है, इतना ही चेंज कर सकते हैं NPV divided by present value of fix cost. तो ये आ गया sir present value of fix cost 5 साल का मिलाकर, और उसको डिवाइड कर दिया मैंने फैक्टर से, तो सर ये हर साल का फिक्स कॉस्ट आ गया, एनुअल फिक्स कॉस्ट। बेहतरीन है, मजा आएगा। ज्यादा दिक्कत है रेगुलर क्लास देखो, मेरा काम है याद दिलाने का। ओके ओके, क्योंकि अगर ऐसे मैं समझाने जाऊंगा ना तो पता है फिर तो रेगुलर क्लास होगी Capital Budgeting. ठीक है सर, ये फिक्स कॉस्ट भी होगी। सर यूनिट्स ऑफ सेल्स पूछ रहा, annual units of sales, units of sales के लिए क्या किया जा सकता है? दो सौ रुपये सेलिंग प्राइस है हमको, तो देखते हैं, ये वाला तो फिक्स कॉस्ट तो हो गया। ओके सर, सर हमें क्या मांग रहा है, यूनिट्स मतलब क्वांटिटी, हमको सेलिंग प्राइस मालूम है, हमको ये भी मालूम है साठ, साठ क्या है वेरिएबल कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट भी मालूम है, और ये फिफ्टी सेवन फाइव हंड्रेड क्या है सर, फिफ्टी सेवन फाइव हंड्रेड क्या है सर, ये तो कॉन्ट्री सी एफ ए टी होगा। यस भाई, सी एफ ए टी कैसे निकालते हैं, क्या आपको पता नहीं है C F A T? Sir sales minus variable cost minus fix cost, तो सी एफ ए टी, यही सी टैक्स तो है ही नहीं है, डेप्रिसिएशन, तो सर यही सी एफ ए टी है। यस, तो फिर इसको सॉल्व कर लोगे तो यूनिट्स आ जाएगी ग्यारह सौ पच्चीस, ठीक। और शायद बीईपी मांगा है तो बीईपी निकाल सकते हो sir, fix cost divided by contribution per unit, break even points in units निकल जाएगा। ये क्वेश्चन तो कर लेना, मतलब, मतलब क्या करना ही पड़ेगा भाई लास्ट में, ये क्वेश्चन ऐसे नहीं बनना। बहुत अच्छा, और पहले भी था ये, जब माफा चलता था उस समय भी ये क्वेश्चन था, तो सीधा उठाकर डाल दिया। ओके, थक गया मैं भी थक गया हूँ, पर सेंसिटिविटी खत्म ही करना है। और एक क्वेश्चन है, question number thirty five T Y K thirteen, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हालांकि इन क्वेश्चन में अब टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि पिछला क्वेश्चन अगर कर लोगे ना अच्छे से, और ये वाले क्वेश्चन सेंसिटिविटी के तो बनाना ही पड़ेगा भाई, बनाकर देख लेना। सर पचास लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करना है, ठीक है, कोई स्क्रैप वैल्यू नहीं है, पाँच साल लाइफ है, ओके। और दो लाख यूनिट्स हम बनाएंगे, प्रोड्यूस करेंगे, और बेचेंगे कितने के हिसाब से, तीस रुपए के हिसाब से। और सर वेरिएबल कॉस्ट है सोलह रुपये पचास पैसे, तो वैसे ही कॉन्ट्रीब्यूशन मिल गया हमको। और सर फिक्स कॉस्ट दस लाख दिया हुआ है और कॉस्ट ऑफ कैपिटल है बारह परसेंट। और सर ये एक्सेप्टेबल रिस्क क्या है ये मैं बताऊंगा, ये मैं बताऊंगा, ये एक चीज जो बताना। सर हमें सेंसिटिविटी निकालना किस किस में, सेलिंग प्राइस में निकालना और सेल्स वॉल्यूम में निकालना और वेरिएबल कॉस्ट में निकालना। तो सबसे पहले भाई एनपीवी तो निकाल ही लो, और एनपीवी आ गया ग्यारह लाख अट्ठाईस हजार पाँच सौ। अब आप सेलिंग प्राइस को एक्स ले लीजिए या तो कंट्रीब्यूशन को एक्स ले लीजिए, मैं पहले ही बात करूं, बात एक ही है, आपका दिल कर रहा तो आप इसको एक्स लेकर काम कर सकते हैं। मैंने कंट्रीब्यूशन को ले लिया सीधा, तो सर किया क्या, मैंने इसको एक्स ले लिया, क्योंकि जितने रुपए से कंट्रीब्यूशन में चेंज होगा उतने ही रुपए से सेलिंग प्राइस में चेंज होगा। बाकी वही किया, तक फिर एक्स का वैल्यू निकल गया, तो ये क्या आ गया इलेवन पॉइंट नाइन थ्री से कंट्रीब्यूशन रहना चाहिए, मतलब कंट्रीब्यूशन पहले तेरह रुपए पचास पैसे था, मतलब इतने रुपए से कंट्रीब्यूशन कम हो सकता है, तो सेलिंग प्राइस भी उतने ही रुपए से कम। बहुत सारे बच्चों का डाउट आया था सर आप कंट्रीब्यूशन ले ही क्यों रहे हो, आपको सेलिंग प्राइस लेना चाहिए, तो आप सेलिंग प्राइस ले लीजिए, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, आप इसको एक्स लेकर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये डिफरेंस आ गया, पर नीचे हमेशा सेलिंग प्राइस रहेगा क्योंकि उसी में तो निकाल रहे हो आप लोग। ये जो डिफरेंस आ रहा है वो डिफरेंस इन सेलिंग प्राइस आया, कंट्रीब्यूशन नहीं आया। मैं बस वही कहना चाहता हूँ, मैं सेलिंग प्राइस में निकाल रहा हूँ, यहाँ सेलिंग प्राइस लिखोगे। ओके सर, तो ये कितना आ गया फाइव पॉइंट टू थ्री।
उसके बाद सेल्स वॉल्यूम, वॉल्यूम किधर गया, वॉल्यूम इसको एक्स ले लीजिए, वॉल्यूम को, ठीक, तो वॉल्यूम को एक्स लेके काम कर लिया, तो ये आ गया सात लाख इक्कीस हजार सेंसिटिविटी इन सेल्स वॉल्यूम। सात लाख इक्कीस हजार क्या है सर? कुछ नहीं, प्रेजेंट वैल्यू था। इसको एक्स ले लिए, इसको एक्स लेने की अपेक्षा इसको आप इसको भी ले सकते हो अगर लेना हो तो, पर मैंने इसको एक्स ले लिया, ठीक है। मतलब वॉल्यूम, जो वॉल्यूम है ना उसका प्रेजेंट वैल्यू, ऐसा क्वेश्चन मैंने और एक करवाया हूँ, ठीक है। तो इसका भी आ गया इलेवन पॉइंट। और क्या बोला है, variable cost per unit, variable cost तो वैसे ही है, इसका डिफरेंस बस नीचे क्या कर देना वेरिएबल कॉस्ट 9.52%। तो इसमें सेंसिटिविटी में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी क्वेश्चन में, क्यों? क्योंकि पहले करवाया था, ओके। इसके अलावा अब आगे बढ़ रहे हैं हम लोग, और ये पॉइंट नंबर डी की वजह से ये क्वेश्चन करने का बनता है। पॉइंट नंबर डी में क्या बोल रहा है, On further investigation, it is found that there is significant change, chances that expected sales. हमको ऐसा लग रहा है कि एक्सपेक्टेड सेल्स कितना होगा, 2 लाख यूनिट्स, ठीक है। Sales manager of Unnat limited, उनको ये करके यार सेल्स वॉल्यूम जो यूनिट्स है ना वो एक्सपेक्टेड इकोनॉमी पर डिपेंड है, और यार हमको लग रहा है कि सेल्स इतना भी हो सकता है, इतना भी हो सकता है, इतना भी हो सकता है, और इसकी प्रोबेबिलिटी दिया है। क्या मांग रहा है आपको? एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना, एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना था सबको, इसके हिसाब से पहले एनपीवी निकालोगे, इसके हिसाब से, इसके हिसाब से, और फिर एक्सपेक्टेड एनपीवी निकाल लीजिए। वही मैंने यहाँ किया है, मैंने 3 एनपीवी निकाला, ये, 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 ठीक है। अब समझाने की कोशिश करो सर, नेगेटिव एनपीवी भी आ सकती है, इसकी प्रोबेबिलिटी है 30%, सर पॉजिटिव भी आ सकती है 60%। इट मीन्स नेगेटिव एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी सर? 30%। मत करो एक्सेप्ट। अगर 20% से कम होता ना नेगेटिव, मतलब यार आपको लॉस भी हो सकता है, इस बात के चांसेस कितने? 30%। मत कीजिए, एक्सेप्टेबल नहीं है। मैक्सिमम हम कितना एक्सेप्टेबल कर सकते हैं? 20% तक नेगेटिव आएगा तो चलेगा, पर उससे ज्यादा होगा ना अलाउ नहीं है। सर ये बात कहाँ लिखी है? ये बात कहीं लिखी हुई है, और वो शब्द मैंने कहाँ पढ़ा था, ये है। And acceptable level of risk कितना है? 20%। इसका मतलब वो ये कहना चाहता है कि भाई नेगेटिव एनपीवी एक्सेप्टेबल है, पर मैक्सिमम कितने परसेंट तक? 20% तक, उससे ज्यादा नहीं। तो यही बात बोला, और इस हिसाब से हमको प्रोजेक्ट नहीं करना चाहिए। एक्सपेक्टेड एनपीवी बोला, सिंस एक्सेप्टेबल रिस्क कितना है? 20%, और chances of negative NPV more than 20%, तो प्रोजेक्ट शुड बी रिजेक्टेड।
ठीक, ठीक है sir. Okay, question number 36, illustration number 9 है और इसको मैंने होमवर्क दिए दी। और इसमें करना क्या था, इसमें ढाई परसेंट से अनफेवरेबल, पहले एनपीवी निकालना था, निकालोगे, और ढाई परसेंट से एडवर्स इंपैक्ट देना था, इसको 2.5% से बढ़ाना था, यूनिट्स को 2.5% से कम करना पड़ेगा, सेलिंग प्राइस को 2.5% से कम करना पड़ेगा। हर बार एनपीवी निकालो, सर वेरिएबल कॉस्ट 2.5% से बढ़ाना पड़ेगा, फिक्स कॉस्ट 2.5% से बढ़ाना पड़ेगा, डिस्काउंटिंग रेट 2.5% से बढ़ाना पड़ेगा, और एनपीवी निकाल लीजिए। सर लाइफ, लाइफ दिया ही नहीं, लाइफ तो नीचे बोले लाइफ में भैया चेंज मत करना, लाइफ 3 साल ही लेना, तो लाइफ में नहीं निकालेंगे, जिसका बोला है बस इतने का निकाल लेंगे। ओके, अब सिनेरियो एनालिसिस है और यहाँ मैं क्लास खत्म करूँगा। पार्ट 1 रिस्क एनालिसिस पूरा नहीं हो पाएगा, मुझे भी मालूम था क्योंकि डिसीजन ट्री भी आ गया है। तो कल की क्लास में सिनेरियो एनालिसिस करेंगे, डिसीजन ट्री करेंगे जिसमें हिलियर मॉडल और हर्ट्स मॉडल वो दोनों आएंगे, रिप्लेसमेंट करेंगे और सिमुलेशन करेंगे। ठीक है, thank you so much. Please, अ, अच्छा चैप्टर है, प्लीज़ कर लेना यार, प्लीज़। अब अगर रिवीजन हो गया हो आपका तो लिख कर देख लेना, ठीक है। Okay, thank you so much, bye bye. Sir कल आएगा ना पक्का रिवीजन? कल आएगा भाई, आएगा। मैं भी थोड़ा सा बिजी हूँ, मैं मैनेज करके कर रहा हूँ रिवीजन, और मैं आपसे, मैंने आपको बोल दिया ना, मैं नहीं जानता शेड्यूल गड़बड़ हो गया, ठीक है हो जाने दो, पर नेक्स्ट वीक तक मुझे आपको रिवीजन क्लासेस अपलोड करना ही करना है किसी भी हालत। Thank you, bye bye.